Welcome to JEET MIDDLE CLASSES. Dear student, आज के इस वीडियो में प्रवाह हिंदी कार्यपुस्तिका नई पुस्तक के अंतर्गत देखिए कार्यपत्रक एक से लेकर आपके चालीस तक का यहाँ पर आपको देने वाले हैं एक ही वीडियो पर कंप्लीट सोल्यूशन। तो राजस्थान बोर्ड के लिए विषय देखिए आपका हिंदी का कक्षा छः और सात वाले छात्रों के लिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कार्यपत्रक एक। तो देखिए यहाँ से आपका कार्यपत्रक एक स्टार्ट होता है। देखिए सबसे पहले आपको इसमें दिया गया है नीचे दिए गए शब्दों में से संयुक्त व्यंजन अलग कीजिए। अब आपको इसमें संयुक्त व्यंजन अलग करना है तो किस प्रकार से करना है, देखिए जैसे आपका गुस्सा का लिखा है, यहाँ पे आपका संयुक्त व्यंजन क्या है आपका सा है, ठीक है। इसी प्रकार का में आपका लिखा है अम्मा, तो आपका इसमें अलग कर देना है माँ हो जाएगा, ठीक है। और रस्सी का देखिए हो जाएगा सी हो जाएगा, टक्कर का आपका का हो जाएगा और कच्चा का आपका यहाँ पे चा, ठीक है। इसी प्रकार देखिए आपका अंगा नंबर में लट्टू का आपका टू हो जाएगा, संख्या में आपका यहाँ पे लिख देना है। और छ का गोला का देखिए आपका गोवा यहाँ पे हो जाएगा। इसी प्रकार मक्खी का आपका देखिए खी यहाँ पे इसमें आपके संयुक्त व्यंजन हो जाएंगे। अब इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका इसमें दूसरा आया है, दिए गए संयुक्त अक्षर का प्रयोग करते हुए चार चार आपको नए शब्द बनाने हैं। अब इनमें जैसे देखिए आपका लिखा है छा, छा से आपका हो जाता है कक्षा हो जाता है, क्षमा हो जाता है, रक्षा और आपका रक्षक। तो देखिए आपको इसी प्रकार देखिए यहाँ पर बना लेना है। ज्ञा से बनाएंगे आप तो देखिए ज्ञानी हो जाएगा, ज्ञात, अज्ञात और आपका अज्ञानी। त्र से होगा त्रिशूल, छत्र, छात्र और आपका पत्र। श्र से हो जाएगा श्रवण, श्रम, परिश्रम और आपका श्रमिक होगा। तीसरे नंबर पर देखिए दिए गए संयुक्त व्यंजन का प्रयोग करते हुए नए शब्द बनाना है तो आपका देखिए म से आपको देखिए यहाँ पे धर्म हो जाएगा, कर्म, नर्म, शर्म और आपका शर्मिला। और इसी प्रकार देखिए प्र से आपका प्रेम, प्रकाश, प्रति, प्री और आपका प्रभात होगा। और यहाँ से देखिए ता से आपका बनेगा पत्ता, गत्ता, कुत्ता, सत्ता और आपका लत्ता। इसके बाद दो से देखिए, दो से आपका होगा द्वार, द्वारा, द्वारिका, विद्वान और आपका द्वारपाल, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका इसमें चौथा दिया है तो आपको यहाँ पे चौथे में क्या दिया है, शब्द जाल से दिए गए चित्रों को देखकर ऊपर से नीचे दाएं से बाएं शब्द ढूंढिए और लिखिए। जैसे देखिए आपका यहाँ पे त्रिशूल दिया है तो आपको इसमें त्रिशूल देखना है। देखिए त्रिशूल आपका यहाँ पे ये मिल जाएगा। और इसी प्रकार देखिए ये कि ये क्या है आपका यहाँ पे आपका द्वार हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा क्या है आपका बस हो जाएगा। तो आपको देखिए इसमें आपको ट्रक, ट्रक है, ठीक है। और इसके बाद आपका ये क्या है, ये आपका यहाँ पे हो जाएगा मच्छर हो जाएगा और ये आपका मक्का है और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा ये आपका पत्ता। तो इस प्रकार से आपको उत्तर लिख लेना है। कार्यपत्रक आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद चलते हैं आपका कार्यपत्रक दो पर। तो देखिए कार्यपत्रक दो में यहाँ पे क्या लिखा है, देखिए दिए गए शब्द समूह में से भिन्न शब्द पर गोला लगाना है। जैसे आपका देखिए वायु है, हवा, पवन और नीर। तो नीर का मतलब आपका पानी होता है, बाकी आपके सभी समान है। जग, संसार, गांव और जगत। अब देखिए इसमें जग, संसार और जगत आपका यहाँ पे पर्यायवाची कहलाते हैं एक दूसरे के, लेकिन गांव का आपका देखिए अलग हो जाता है। बादल, आकाश, घन और मेघ, इसमें आप देखेंगे देखिए तो यहाँ पे बादल और घन और मेघ ये आपके देखिए समानार्थी है, लेकिन आकाश देखिए आकाश क्या है आपका नभ गगन, उसका आपका अलग हो जाता है। दुख में देखिए दुख, पीड़ा और कष्ट आपका समान है, लेकिन खुशी आपका उसका उल्टा हो जाएगा। अब इसमें देखिए आपका विलोम शब्द वाले क्वेश्चन आते हैं। इसमें लिखे हैं उधार, तो उधार को आपको नगद में मिलाना है, घृणा को मिलाना है आपको प्रेम पर आपका विलोम करना है, ठीक है। और क्रय का हो जाएगा विक्रय होगा, ठोस का आपका यहाँ पे तरल, आज का यहाँ पे कल होगा। इसके बाद देखिए तीसरा दिया है रेखांकित शब्दों के विलोम शब्दों का वाक्य में प्रयोग कर रिक्त स्थान भरिए। तो आज हम असफल हुए तो कल सफल भी होंगे, आपको यहाँ पे कर देना है, ठीक है। असफल का आपका देखिए विलोम यहाँ पे सफल होगा। इसी प्रकार यहाँ पे आपका रेखांकित दिया सर्दी, तो रेतीले इलाकों में सर्दी और गर्मी दोनों बहुत होती है। सूर्य पूर्व में उदय और पश्चिम में अस्त होता है, हमें आय से ज़्यादा व्यय नहीं करना चाहिए। इसके बाद देखिए आपका आता है चौथा, निम्नलिखित शब्दों के दो दो पर्यायवाची लिखिए। तो देखिए वन का आपका यहाँ पे हो जैसा आपका होता है जंगल और अरण्य, इसी प्रकार कपड़ा का हो जाएगा वस्त्र और वसन। ग नंबर देखिए कमल का, कमल का आपका होगा पंकज और आपका जलज। घ नंबर देखिए चंद्रमा का हो जाएगा शशि और चांद। पर्वत का क्या होगा अचल पहाड़। तो इस प्रकार से कार्यपत्रक दो भी समाप्त होता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा। इसके बाद आता है कार्यपत्रक आपका तीसरा, यहाँ पे दिया है दिए गए चक्र से स्त्रीलिंग वाले शब्दों को ढूंढकर उनके बहुवचन लिखिए। अब देखिए यहाँ पे आपका दिया है शब्द, जैसे आपका दिया है शब्द, अगर बात करें तो आपका यहाँ पे जो शब्द दिया गया है देखिए लिखा है बहन, तो बहन का देखिए आपको यहाँ पे हो जाएगा बहुवचन बहनें होगा, मुर्गी का हो जाएगा आपका, आपका मुर्गियाँ, मछली का होगा मछलियाँ और नदी का आपका हो जाएगा नदियाँ, ठीक है। तो इस प्रकार उत्तर करिएगा। इसके बाद देखिए निम्नलिखित शब्दों में आपको लिंग परिवर्तित करना है। तो धोबी का देखिए आपका हो जाएगा धोबिन, क्योंकि आपका स्त्रीलिंग करना है, ठीक है। पुल्लिंग यह है आपका यहाँ पे स्त्रीलिंग होगा, पति का हो जाएगा पत्नी, चाचा का होगा चाची, घोड़ा का हो जाएगा घोड़ी और ऊँट का होगा ऊँटनी, गायिका का हो जाएगा गायक। अब देखिए यहाँ पे स्त्रीलिंग है तो आपको इसमें पुल्लिंग में आपको चेंज करना है। देवी का आपका होगा देवता, औरत का होगा आदमी और चिड़िया का होगा चिड़ा और मालिन का होगा माली। इसके बाद देखिए आपका इसमें आता है उचित शब्द का प्रयोग कर आपको वाक्य पूर्ण करना है। मैं रोजाना दंत मंजन करता हूँ। तो देखिए आपको जो इसमें उत्तर करना है बहुत सिंपल आंसर है, आपको इसे कैसे करना है देखिए यहाँ पर आपको जो है उचित शब्द का प्रयोग से वाक्य पूर्ण करना है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देखिए आपको दो ऑप्शन में एक ऑप्शन भरना है। तो मैं रोजाना दंत मंजन करता हूँ। देखिए कमरे में डैश डैश चल रहा है तो उत्तर में आपको यहाँ पे पंखा चल रहा है। गाँव में क्या है तो बच्चे खेलते हैं, इन दो ऑप्शन में आपको यहाँ पे बच्चे लिखना है। और डैश डैश हनुमान जाएगा, तो आपको इसमें उत्तर देखिए वह कर देना है। इसके बाद देखिए वाक्य को शुद्ध करके दोबारा लिखना है। इसमें क्या लिखा है, सुरेश गाना गाते हैं, तो सुरेश गाना गाता है आपको जैसे लिखा हुआ है, तो सुधा कविता सुनती है, तो आपको देखिए इसमें सुधा कविता सुनती है, ठीक है, तो शुद्ध करके लिखना है आपको। मैं खाना खाते हैं, तो देखिए मैं खाना खाता हूँ होगा, खाते नहीं होगा। इसके बाद देखिए सविता नाचते हैं, तो नाचते नहीं होगा, आपका नाचती हो जाएगा। वे बीकानेर गया है, तो गया की जगह में आपको देखिए यहाँ पे गया है नहीं होगा, वह बीकानेर गए हैं हो जाएगा, ठीक है। तो आपको देखिए इसको सुधार कर जो है वह आपको यहाँ पे अगर वे को आप वह कर देंगे तो भी सही हो जाएगा, और गया को आपको गए कर देंगे तो भी सही आपका, अगर वे यूज करेंगे तो आपका गए करना पड़ेगा, अगर आप यहाँ पे देखिए वे की जगह में वह कर देंगे तो आपको इसको चेंज नहीं करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका कार्यपत्रक तीन भी कंप्लीट होता है। चलते हैं कार्यपत्रक चार पर। तो देखिए इसमें आपका दिया गया है, दिए गए बॉक्स में समुच्चय बोधक का शब्दों को छांटकर आपको रिक्त स्थान में भरिए। अब देखिए यहाँ पे लिखा है लेकिन, अन्यथा और इसलिए, क्योंकि, तो या कि, अपितु। अब देखिए यहाँ पे लिखा है बड़ों का कहा मानो अन्यथा, आपको यहाँ पे अन्यथा करना है। इसी प्रकार देखिए आपके जो दिए गए हैं इन सभी के आंसर देखते हैं। यहाँ पर दूसरे वाले में आंसर करना है, यदि तुम आओगे तो मैं भी चलूँगा, यहाँ पे भरना है मैं बीमार था इसलिए विद्यालय नहीं गया। राधिका अच्छा नाचती ही नहीं अपितु गाती भी है। राहुल जाएगा या विशाल आएगा। राम लक्ष्मण और सीता वन को गए। इसके बाद देखिए छः नंबर पर लिखा है वह जल्दी ही चला गया क्योंकि उसे बाजार जाना था। उसने कहा कि मैं सच बोल रहा हूँ। दूसरा देखिए नीचे दिए गए वाक्यों में की या फिर की का सही प्रयोग करना है। तो यहाँ पे आपका दिया है बालिका ने चुनौती स्वीकार की। इसके बाद देखिए उसने इतना तेज घोड़ा दौड़ाया कि केवल धूप ही धूप धूल दिखाई दी, ठीक है, धूल लिखा है। इसके बाद कानपुर से विद्रोह की लहरें झांसी तक आ पहुंची। अंग्रेजों में इतना साहस न था कि वे रानी को पकड़ सके, इसमें आपको की करना है। यह मेरे जीवन की अंतिम लड़ाई है। इसके बाद देखिए आपका तीसरा आता है, यहाँ पे आपको रिक्त स्थान भरने हैं, तो आपको संबंध बोधक का यूज करना है, के बिना, के भीतर, के सामने, के नीचे, के समान। तो देखिए मेरे घर के सामने, आपको इसमें सामने भरना है। विद्या के बिना जीवन व्यर्थ है। दिनेश पेड़ के नीचे बैठा है। बाग के भीतर पौधे लगे हैं। उसका मुख चंद्रमा के समान है। देखिए इस प्रकार आपका देखिए कार्यपत्रक चार भी कंप्लीट होता है। अब अगला देखिए यहाँ पे कार्यपत्रक पाँच आता है, तो इसमें दिया है नीचे दिए गए शब्दों के उनके विपरीत अर्थ वाले शब्दों को मिलाना है। तो देखिए आपको यहाँ पे इतने आपके शब्द दिए हैं। अब आपको चलिए यहाँ पर मिलाकर आपको दिखाते हैं। ये देखिए आपको सभी मिला दिए गए हैं। इसमें देखिए सूखा का हो जाएगा आपका गीला, प्रश्न का हो जाएगा उत्तर, आकाश अधिक गर्म का हो जाएगा आपका ठंडा, आकाश का यहाँ पे हो जाएगा धरती, अमृत का होगा विष और अर्थ का हो जाएगा यहाँ पे अनर्थ, और कटु का देखिए आपका यहाँ पे हो जाएगा मृदु और ज्ञान का हो जाएगा अज्ञान। इसी प्रकार देखिए आपको इधर ही भर लेना है। प्रकाश का हो जाएगा आपका यहाँ पे अंधकार और अपमान का हो जाएगा मान, धारा का हो जाएगा देखिए आपका यहाँ पे गगन, जीव धर्म का हो जाएगा अधर्म, जीवन का आपका देखिए इसमें मरण होगा और इसी प्रकार देखिए आपको यहाँ पे ऊंचा का आपका नीचा हो जाएगा और साहसी का हो जाएगा इसमें देखिए कायर, और दंड का हो जाएगा यहाँ पे आपका पुरस्कार। ठीक है, चलिए भर लीजिए देखकर अच्छे से। और इसके बाद देखिए आपका इसमें दूसरा आता है, नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखना है। तो एक के आपका विलोम क्या होगा, अनेक होगा, सच का आपका झूठ हो जाएगा, खुला का बंद, कम का आपका ज़्यादा और दूर का आपका पास। स्वर्ग का देखिए नर्क हो जाएगा, जीत का आपका यहाँ पे हार, सुख का आपका दुख होगा, चुस्त का आलसी, दायां का आपका बायां। और इसी प्रकार देखिए तीसरे दिए गए शब्दों में आपको विलोम शब्द लिखना है, आदि, लघु, अंत, रक्षक, घृणा, गुलामी, दीर्घ, आरोही, अज्ञानी, आज़ादी, ज्ञानी, आय, निर्जीव, अवरोही, व्यय, सजीव, पूर्व, प्रेम, भक्षक और अपूर्व। अब आपको देखिए इसमें आपको लिख देना है, जैसे आदि का आपका अंत होता है, उसी प्रकार देखिए लघु का आपका दीर्घ होगा, रक्षक का आपका हो जाएगा भक्षक, घृणा का आपका लिखना है प्रेम, गुलामी का आपका यहाँ पे आज़ादी, आरोही का आपका देखिए अवरोही, अज्ञानी का ज्ञानी, आय का व्यय, निर्जीव का सजीव और पूर्व का देखिए आपका यहाँ पे अपूर्व। तो यहाँ पे देखिए आपका कार्यपत्रक यहाँ भी कंप्लीट होता है। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक आपका छः आता है। कार्यपत्रक छः का अगर हम देखें यहाँ पे देखिए निम्नलिखित शब्दों के सही बहुवचन शब्द पर सही निशान लगाने हैं। तो अगर आप इसको देखेंगे तो देखिए छात्रों यहाँ पर आपका क्या दिया है कि सही बहुवचन पर सही का निशान लगाना है। अब इसमें देखिए का खा गा घा चार आपके शब्द दिए हैं, दीवार, माला, बच्चा और कथा। तो देखिए दीवार में तीन ऑप्शन दिए हैं, दीवारें, दीवार और दीवारें। तो पहला आपका खुद दिया है दीवारें, दूसरा देखिए माली, माले और मालाएं दिया है। तो यहाँ पे आपका जो आंसर इसमें सही है बहुवचन मालाएं होगा। ग नंबर पर दिया है बच्चा का बच्चों, बच्ची और बच्चे। तो इसमें देखिए बच्चे आपका बहुवचन सही है, तो आपको सही लगाना है। इसी प्रकार देखिए घ नंबर कथा में आपको कथा, कथाएं और कथा दिया है। तो इसमें देखिए जो आपको आंसर है तीसरा नंबर कथाएं इसमें करेक्ट है, इसलिए आपको देखिए जो जो आपका बहुवचन सही है उसके सामने आपको इसमें सही का निशान लगाना था, तो लगा दीजिए। और इसके बाद देखिए दिया है दूसरा नंबर, दिए गए उचित शब्द को छांटकर वाक्यों को पूरा कीजिए। घर में देखिए चीज़ें होगा या फिर चीज़ें होगा, तो उत्तर में आपको चीज़ें लिखना है। और यहाँ पे आपको लड़के मेला देखने गए, दो ऑप्शन में आपको भरना है। टेबल पर कुछ पुस्तकें रखी हुई हैं, मेरे घर आते ही सारी तितलियाँ उड़ गई। और इसके बाद देखिए तीसरा आता है इसमें, तीसरे में लिखा है निम्नलिखित शब्दों में से एक वचन और बहुवचन वाले शब्दों को अलग करना है। तो आपको इतने शब्द दिए हैं, देखिए डिबिया, तलवार, रोटियां, कवि, कौवा, चादर, बर्तन, बच्चे, अनेक, गुड़िया, भाला और मटका। अब देखिए यहाँ पे आपका जो एक वचन दिया है तलवार, इसका आपका देखिए ये आपका एक वचन है, कभी भी आपका एक वचन है, चादर भी एक वचन है, बर्तन भी, और भाला और मटका। इसी के साथ देखिए डिबिया आपका यहाँ पे बहुवचन है, रोटियाँ आपका बहुवचन है, कौए, बच्चे, अनेक और गुड़िया, ये आपके सभी बहुवचन है। इसी के साथ देखिए आपका चौथा आता है, दिए गए वाक्यों में वचन को शुद्ध करके दोबारा लिखिए। मेरे घर की छत पर मोर बैठा है, तो मेरे घर की छत पर मोर बैठा था करना है, ठीक है। इसी प्रकार उसकी बहन ने राखी बांधी, तो आपको शुद्ध करना है। देखिए उसकी बहन ने राखी बांधी। बच्चों ने मिलकर पौधा लगाया, तो लिखिए आपको उत्तर लिखना है बच्चों ने मिलकर पौधे लगाए। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक आपका सातवां आता है, इसमें दिया गया है नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द ढूंढकर लिखना है। अब देखिए यहाँ पे आपको जो दिया गया है इसमें आपका उन्हीं का आंसर करना है। आपके इतने शब्द दिए हैं तो आपको इनके विलोम लिखने हैं। देखिए आपको ये आपको दिया है ना, जय का देखिए क्या होता है आपका पराजय होता है, तो इसके सामने आपको पराजय करना है। चलिए आपको लिखा लिखाया आंसर दिखाते हैं। तो आपको देखिए इस प्रकार से जय का आपको लिख देना है पराजय, खुला का आपका बंद, आयात का निर्यात, दोष का गुण, मोटा का पतला, सौभाग्य का दुर्भाग्य, सजीव का निर्जीव, नरम का सख्त, नया का पुराना, आना का जाना, सज्जन का दुर्जन और बेचना का देखिए यहाँ पे खरीदना। तो आपको इस प्रकार से इनके आंसर लिख देने हैं। इसके बाद देखिए दूसरा आता है रेखांकित शब्दों के विलोम शब्द का प्रयोग कर रिक्त स्थानों को भरें और वाक्य को पूरा करें। रात के बाद दिन होना तय है। खेल में किसी की हार होती है तो किसी की आपका यहाँ पे जीत भरना है। खुशी आज अस्वस्थ है तो कल देखिए क्या होगा, स्वस्थ भी होगी। आज कक्षा में तीस छात्र उपस्थित थे तो चार छात्र अनुपस्थित भी थे। हाथी बड़ा जानवर है जबकि चूहा छोटा जानवर है। अभी मदन घर के अंदर है, पहले वह बाहर खेल रहा था। इसके बाद देखिए आज मोहन ने झूठ बोला लेकिन रोज सच बोलता है। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन आता है, देखिए विशेषण का बनाकर आपको रिक्त स्थान भरने हैं। तो लिखा है भारत में रहने वाले लोग भारतीय कहलाते हैं, जैसे आपका भारत का भारतीय हो जाएगा। इसी प्रकार दिन का देखिए आपको यहाँ पे दैनिक हो जाएगा, नवभारत टाइम दैनिक समाचार पत्र है। दया से आपका बन जाएगा देखिए श्री लालचंद्र बहुत दयावान है। भाला आगे से नोक का हो जाएगा आपका नुकीला। वह व्यक्ति मलेरिया का देखिए रोग आपको दिया ना, इससे आपका विशेषण बनेगा मलेरिया का रोगी है। तो इस प्रकार कार्यपत्रक का देखिए आपका सात कंप्लीट होता है। चलते हैं कार्यपत्रक आठ पर। तो यहाँ पे दिया है नीचे दिए गए शब्दों में देखिए अनुस्वार आपको देखिए और अनुनासिक का चिन्ह लगाकर शब्द को पूरा करना है। जैसे आपका लिखा है चांद, तो चांद को आपको यहाँ पे देखिए अनुनासिक का यूज करना है। गांव में देखिए आपका अनुस्वार लगाना है, कंधा में देखिए आपका पे अनुस्वार और अंधेरा में भी आपको यहाँ पे इस प्रकार से लिख देना है, तो आपको उत्तर सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन दिया है, नीचे दिए गए शब्दों के आपको इनसे अनुस्वार या फिर आपका अनुनासिक लगेगा, उन्हें छांट कर लिखिए। अब देखिए आपके शब्द दिए हैं, अगर मैं इनके आंसर की बात करूं तो देखिए यहाँ पे आपको जो सांप, अदर और दाव लिखा है, तो इनमें देखिए आपको लिख देना है आपका अनु अनुनासिक किसमें देखिए आपका उन्हें अनुनासिक किसमें लगेगा, तो आपका यहाँ पे दाव पे लगेगा। छाँव, चंदा, चंचल, देखिए आपका यहाँ पे पूरा शब्द आपका लिखा नहीं है तो आपको छाँव में देखिए आपको यहाँ पे उत्तर आपको छाँव करना है। इसके बाद देखिए तीसरा, नीचे दिए गए शब्दों में से किन शब्द में अनुस्वार लगेगा उन्हें छांट कर लिखिए। तो इन देखिए तीनों शब्दों में आपको जो है यहाँ पे तिरंगा और आपका कंचन हो जाएगा। अब देखिए इसमें जो है अनुस्वार लगाकर देखिए आपको यहाँ पे चंदन, हंसना, अलंकार लिखा, तो आपको यहाँ पे चंदन और आपको अलंकार लिख देना है। इसके बाद देखिए चौथा आता है, नीचे दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरना है। तो झंडे में तीन रंग होते हैं, तो आपको देखिए आपका झंडे होगा झंडा, तो आपको देखिए उत्तर में आपको झंडे भरना है। यहाँ पे आपका दो दिया है रंग या फिर रंग कौन सा होगा, तो आपको इसमें देखिए रंग हो जाएगा। गीता ने लाल रंग की फ्रॉक पहनी थी। अब यहाँ पे देखिए आंधी या फिर आंधी इन दोनों में से कौन होगा, तो तेज आंधी ने मेरी पतंग फट गई। अब दांत लिखा हुआ है तो रीना के दांत मोती से चमकने लगे। अब इसके बाद देखिए पांचवा आता है, यहाँ पे आपका उचित चिन्ह लगाकर आपको शुद्ध करना है। तो देखिए पानी में हंस को देखकर संगीता हंस पड़ी। इसके बाद अलकनंदा और भागीरथी के संगम से गंगा नदी बनती है। संदीप की आंख में देखिए होली खेलते समय रंग गिर गया। सांप ने चिड़िया का अंडा चुरा लिया। तो इस प्रकार देखिए कार्यपत्रक आपका आठवीं कंप्लीट होता है। कार्यपत्रक नौ पर चलते हैं। देखिए नीचे दिए गए शब्दों में उनके समान अर्थ वाले शब्दों से मिलान कीजिए। तो देखिए आपको यहाँ पे लिखा है बारिश, तो आपको यहाँ पे ये सभी मिलाना है। जैसे बारिश का आपका वर्षा हो जाता है। अब देखिए पानी का आपका यहाँ पे क्या होता है, जल होता है। और बादल का देखिए आपका यहाँ पे मेघ होता है। तो चलिए इनके आंसर आपको दिखा देते हैं। आपके सभी आंसर देखिए यहाँ पे आपके लिख दिए गए हैं। तो बारिश का देखिए वर्षा हो जाएगा, पानी का आपका देखिए जल है, बादल का आपका मेघ है, आकाश का देखिए आपका यहाँ पे आसमान है, जंगल का आपका वन है, वस्त्र का आपका कपड़ा है, अश्व का आपका देखिए यहाँ पे आपका घोड़ा है, मछली का आपका देखिए यहाँ पे मीन है। और इसके बाद देखिए दूसरा आता है, दूसरे में आपका दिया गया है नीचे दिए गए शब्दों के समानार्थी लिखिए। तो मानव का देखिए जैसे आपका मनुष्य होता है तो युद्ध का आपका समर होता है, ईश्वर का देखिए भगवान, बल का शक्ति, शत्रु का आपको दुश्मन करना है, संसार का जग, सांप का स्वच्छ, हर्ष की खुशी। ठीक है, कर लीजिए। अब देखिए इसमें आपका तीसरा आता है, नीचे दिए गए शब्दों में से समानार्थक शब्द छांटकर बॉक्स में लिखिए। यहाँ पे लिखा है फूल, तो अब देखिए यहाँ पे समानार्थक कौन हो जाएगा, सुमन होगा। तो उत्तर में आपको सुमन करना है। दोस्त का देखिए सुत, मित्र या गिरी, आपको उत्तर में मित्र करना है। बगीचे में देखिए अंबर, उद्यान, नेत्र, तो आपको उत्तर में देखिए उद्यान करना है। बादल देखिए बादल, कपि या फिर मेघ, तो आपको इसमें उत्तर में देखिए आपको यहाँ पे मेघ करना है। इसके बाद देखिए ये करने के बाद आपको यहाँ पे चौथा आता है, नीचे दिए गए शब्दों में से एक शब्द समूह से अलग है, उसे पहचान कर गोला लगाइए। तो पुत्र, बेटा, सखा और सोती। देखिए तीनों का ऑप्शन जो है इनका मतलब आपका पुत्र ही होता है, लेकिन सखा यानी आपका मित्र होता है। अब इनमें देखिए खा में देखिए यहाँ पे जो आपका अलग है, इसमें आपका चांद है, बाकी सूरज, सूर्य, रवि यहाँ पे आपका एक समान होता है। गुस्सा, नाराज और क्रोध आपका समान है, लेकिन खुशी आपका यहाँ पे विलोम हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए फूल, वृक्ष, पुष्प, सुमन, इसमें अलग क्या है, आपका वृक्ष है। अंगा में देखिए संसार, दुनिया, स्वर्ग और जग, तो इन तीनों का मतलब आपका सेम है, जबकि स्वर्ग का आपका यहाँ पे आपका उल्टा हो जाता है। तो कार्यपत्रक नौ भी यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है। इसके बाद चलते हैं कार्यपत्रक दस पर। तो देखिए इसमें लिखा है नीचे दिए गए वाक्यों में से क्रिया शब्द छांट कर लिखिए। तो देखिए वाक्य लिखा क्या है इसमें, वाक्य लिखा है क्रिया वाले शब्द लिखा है। तो यह देखो मेरी किताब, तो आपको देखिए यहाँ पे जैसे आपका देखना और देखो लिखा क्रिया, जैसे वह पानी लाती है, तो इसमें देखिए लाना और लानी आपको यहाँ पे क्या है, ये आपके क्रिया हो जाएंगे। बादल हट गया, तो देखिए हटना और हट, यहाँ पे आपको उत्तर करना है। वह गिर गया, तो आपको गिरना और गिर करना है। इसके बाद देखिए इसमें आपका दूसरा दिया है, नीचे दिए गए बॉक्स में से सही शब्दों का प्रयोग कर वाक्यों को पूरा कीजिए। जैसे आपका इसमें लिखा है बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पे दिया गया है, इन्हीं में से आपको भरना है। दूसरे में बाहर आंधी चल रही है, रीमा और मोहन झूल रहे हैं, नदी बह रही है, बालक दौड़ रहा है, विक्रम आम खा रहा है। इसके बाद देखिए तीसरा आता है, इसमें नीचे दिए गए वाक्यों में से क्रिया शब्द छांट कर लिखिए। तो भूख लगने पर क्या है, देखिए आपको यहाँ पे खाने की करना है। नींद आने पर क्या होता है आपका सोने की, विद्यालय जाने पर देखिए आपका पढ़ने की, और छत ऊपर जाने का देखिए आपको यहाँ पे चढ़ने की। तो इस प्रकार से देखिए आपको यहाँ पे क्रिया अलग करना है। इसके बाद देखिए चौथा आपको लिखा है दिए गए जाल में से क्रिया शब्दों को ढूंढकर लिखिए। तो देखिए आपको इसमें ढूंढेंगे तो आपका देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपका हो जाएगा, एक तो आपका हो जाएगा देखिए चलना, तो चलना तो आपका ये बन जाएगा, चखना आपका नीचे साइड बनेगा, तो देखिए आप यहाँ पे चखना भी कर सकते हैं। इसी के साथ देखिए आपको यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका लिखा है बैठना लिखा हुआ है, नहाना है, जागना है, खाना है, और इसी के साथ देखिए आपका नाचना भी है और लड़ना भी है। तो इस प्रकार आपको देखिए सभी आपके यहाँ पे ये शब्द लिख देने हैं, ठीक है। मैंने सभी बता दिया आपको, वही चीज़ आपका यहाँ पे लिखा हुआ है। हंसना भी लिखा हुआ है, देखिए ये नहाना, जागना, नाचना, चखना, बैठना, लड़ना, खाना और हंसना। तो इस प्रकार देखिए कार्यपत्रक दस भी कंप्लीट होता है। इसके बाद चलते हैं आपका नेक्स्ट कार्यपत्रक ग्यारह पर। तो चलिए देखते हैं कार्यपत्रक ग्यारह। तो देखिए यहाँ पे दिया है दिए गए शब्द समूह में अलग अर्थ वाले शब्द पर आपको गोला लगाना है। तो देखिए यहाँ पे आपका इसमें तो आपका गोला ऑलरेडी दिया है, रात होगा, और यहाँ पे आग, अनल, अग्नि, तो आपका ये समान है, बाकी आपको मसाल पर गोला लगाना है। खा नंबर पर देखिए दोस्त, बंधु, दुश्मन, साथी, तो आपको इसमें दुश्मन पर गोला लगाना है। ग नंबर नेत्र नयन, पलक और आंख। तो देखिए यहाँ पे नेत्र नयन और आंख तो समान है, लेकिन आपका पलक जो है अलग हो जाएगा। पवन वायु हवा तो ये आपके समान है, लेकिन तूफान आपका इसमें आपको गोला लगाना है। दूसरा नंबर देखिए, दिए गए शब्दों के तीन तीन आपको अर्थ या फिर आपके पर्यायवाची लिखना है। जैसे ग्रह का देखिए घर, आलय और निवास होता है, धरा यानी पृथ्वी होती है, धरती, भूमि, भू। और खगेन देखिए आपका यहाँ पे पक्षी होता है, पक्षी, नभचर, पखेरु। बादल का देखिए जलद, नीरज, मेघ और अम्बुद, या फिर आप यहाँ पे देखिए आप बारिद ये भी लिख सकते हैं। पानी का देखिए जल, नीर और वारी यहाँ पे कर देना है। तीसरा नंबर देखिए क्या दिया है, दिए गए शब्द युग्म की सहायता से वाक्यों को पूरा कीजिए। यहाँ पे आपके इतने शब्द दिए हैं, इन्हीं में यहाँ पे वाक्य पूरा करना है। जैसे बगीचे में तरह तरह के फूल खिले हैं, शहर में ऊंची ऊंची इमारत है, बछड़ा गाय के पीछे पीछे चलने लगा, तुम्हारी कक्षा सुबह सुबह लगेगी, नेहा लोरी सुनते सुनते सो गई। इसके बाद देखिए चौथा आता है, सही विकल्प द्वारा रिक्त स्थानों भरें और वाक्यों को पूरा करें। सूरज की डैश डैश हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होती है। तो देखिए आपको इसमें जैसे आपको यहाँ पे किरणें क्या होती है, सूरज की किरणें हमारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो आपको राइट का निशान लगाना है। इसी प्रकार खा पर देखिए करा, तो आपको इसमें देखिए महात्मा गांधी सत्य अहिंसा शांति के पुजारी थे। खा नंबर देखिए, देश के वीर अपने देश की आन बान और शान के लिए बलिदान दे देते हैं, यही वाला आंसर सही है। ग नंबर पर देखिए गंगा यमुना भारत की पवित्र क्या है, ये नदियां हैं, तो आपको देखिए नदियां पर लगाना है। इस प्रकार देखिए आपको यहाँ पे इसका भी आंसर आपका देखिए कंप्लीट हो जाता है क्वेश्चन आपका कार्यपत्रक ग्यारह का। इसके बाद चलते हैं कार्यपत्रक आपका बारह। कार्यपत्रक बारह में देखिए यहाँ पे दिया है व्यवहारिक व्याकरणिक मात्रा संयुक्त वर्णों का प्रयोग कर कठिन शब्द लिखिए। तो देखिए आपको यहाँ पे लिख देना है ज्ञान से देखिए क्या होगा आपका, देखिए जैसा आपका मुद्रा किसमें दिया है, ये देखिए मुद्रक हो जाएगा। कल दिया है तो कल आपका कहाँ पे आता है, देखिए ये आपका कल हो जाएगा। इसके साथ मुख्य दिया है तो मुख्य आपका यहाँ पे आएगा। भाग्य देखिए कहाँ पे आ रहा है, तो भाग्य आपका यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इसी प्रकार जो है सभी आपको लिखना पड़ेगा। ये आपका भाग्य हो गया। इसके साथ देखिए आपका दिया है यहाँ पे इंग्लैंड दिया है, तो इंग्लैंड भी आपको यहाँ पे मिल रहा है। साथ में आपको चित्र दिया है तो चित्र देखिए यहाँ पे मिल जाएगा। यज्ञ आपको ये मिल जाएगा, यज्ञ मिलेगा। इसके साथ मंत्री भी दिया है तो मंत्री आपको देखिए यहाँ पे मंत्री मिल जाएगा। और मूर्ख का देखिए आपको ये आपका मूर्ख मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आपको भरना है। दूसरा देखिए दिए दिए गए अशुद्ध शब्दों का शुद्ध करिए। देखिए आपको जैसे प्रसिद्ध लिखा है तो प्रसिद्ध तो आपको गलत है, इसको शुद्ध जैसे आपको प्रसिद्ध ऐसे लिखना है। उसी प्रकार कृष्ण को देखिए आपको कृष्ण लिखना है, बुद्धू को देखिए आपका बुद्धू, समस्या को आपको देखिए समस्या इस प्रकार लिखना है, सत्तू को आपको इस प्रकार लिखना है, मंत्री को आपको देखिए इस प्रकार सही आपको लिखना है, प्रभावित को देखिए प्रभावित आपको लिखना है, प्रभावित, ठीक है, आप यहाँ पे कर लीजिए। इसके बाद दिक्कत को देखिए आपको ऐसे लिखना है, जिज्ञासा का आपको इस प्रकार लिखना है। इसके बाद दिए गए शब्दों में आपको यहाँ पे देखिए क्री का आपका प्रयोग कर शुद्ध वाक्य शब्द लिखिए। तो कपा का देखिए कृपा लिखना है, गह का ग्रह हो जाएगा, घृणा को देखिए आपको इस पर करना है, कृषि को देखिए ये, और बक्ष का वृक्ष होगा, मग का आपका मृग, अमृत का देखिए इस प्रकार करना है, दृढ़ का आपका यहाँ पे ये हो जाएगा, पष्ट का देखिए आपको पृष्ठ, कपाड़ का होगा कृपाण, और भगु का देखिए भृगु, और कृतज्ञ का आपका यहाँ पे कृतज्ञ, इस प्रकार आंसर लिखना है। देखिए इसके बाद आपका चौथा आता है निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए। जैसे मुख्यालय का आपका होता है प्रधान कार्यालय, उसी प्रकार दुर्गम का आपका कठिन होता है, विस्तृत का होता है बड़ा, परीक्षा का आप होता है इम्तहान, गंतव्य का मंजिल, महत्वपूर्ण का खास, ग्रामीण गाँव में रहने वाला, अदृश्य का हो जाएगा गायब, पर्यटक होगा आपका यहाँ पे घूमने वाला। पांचवा आपको यहाँ पे इस प्रकार करना है, रेफ और रकार लगाकर शब्दों को शुद्ध करिए। तो देखिए लिखा है ग्रहण को आपको इस प्रकार लिखना है, सूर्य को आपको ऐसे लिखना है, प्रतीक्षा को देखिए आपको इस प्रकार लिखना है, शर्त को देखिए सत्य को आपको शर्त, गर्मी आपका शुद्ध रूप आपका इस प्रकार होगा, ड्रामा आपका ये है तो आपको ड्रामा लिखना है, वक्र, व्रत और आपका प्रयास। तो ये देखिए आपके सही हो गए। अब चलते हैं यहाँ पे अगले कार्यपत्रक पर। तो देखिए यहाँ पे कार्यपत्रक तेरह आता है, इसमें दिया है निम्नलिखित वाक्यों को कोष्टक में दिए गए शब्दों के आधार पर पूरा करना है। तो देखिए ये क्वेश्चन भी आपके बहुत सिंपल है, लिखना कैसे है देखिए, जैसे आपका लिखा है इसमें बहादुर, तो बहादुर से आपको लिखना है मुझे उसकी बहादुरी पर गर्व है। तो चलिए आपको इन सभी के आंसर देखते हैं कैसे करना है। तो देखिए आपको यहाँ पे इस प्रकार से इनका आंसर करना है, मुझे उसकी बहादुरी पर गर्व है। ख नंबर देखिए, नम्रता मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है, दोनों भाई बहन पढ़ने में मेहनती हैं। घ नंबर, ईमानदारी जीवन में दृढ़ता लाती है, यह काम मैं सहजता से कर लूँगी और बादलों की गड़गड़ाहट पर सोन देखिए मोर नाचने लगा। तो आपको इन शब्दों का यूज कर यहाँ पे आपको देखिए बनाना था आपको शब्दों का आधार। इसके बाद देखिए आपका आता है दूसरा, इसमें आपका दिया गया है संज्ञा के संदर्भ समझकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। जैसे अभी देखिए आपको कमल और कलम लिखा है तो आपको लिखना है देखिए जैसे तालाब में उगता है क्या, तो इसमें देखिए कलम तो आपका होगा नहीं, ये आपका गलत है, इसमें आपका होगा कलम, कमल, ठीक है। तो कमल तालाब में उगता है। अब देखिए धरती और हिमालय लिखा है तो यहाँ पे देखिए गंगा नदी से क्या है, यहाँ पे धरती तो निकलेगी नहीं, हिमालय निकलेगा, तो आपको हिमालय से निकलती है। अंगूर में देखिए मिठास होता है, ये आंसर सही होगा। कुतुब मीनार दिल्ली की प्रसिद्ध इमारत है, तो आपको यहाँ पे कुतुब मीनार करना है। इसके बाद देखिए तीसरा आता है, दी गई व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक संज्ञा के शब्दों के वाक्य बनाइए। जैसे व्यक्तिवाचक से क्या हो जाएगा, जैसे गंगा, गंगा गंगोत्री से निकलती है। इसके बाद देखिए आपको कर लेना, देखिए फुटबॉल लिखा है तो फुटबॉल से देखिए करण फुटबॉल खेल रहा है। जापान से लिखना है, जापान की राजधानी टोक्यो है। इसी प्रकार देखिए जातिवाचक में देखिए जैसे शहर के देखिए जातिवाचक मतलब क्या है, देखिए इंदौर साफ सुथरा शहर है, तो आपको देखिए यहाँ पे लिखना है बगीचा से क्या लिखना है, देखिए फूलों से बगीचा महक रहा है, लड़के लड़के खेल रहे हैं। और इसी के साथ देखिए ग नंबर पर आपका हो जाएगा यहाँ पर ये देखिए भाववाचक वाले, तो यहाँ पे भाववाचक वाले जैसे आपका लिखा है ना, यहाँ पे खुशी मयंक खुशी के मारे फूला ना समाया, तो सर्दी से आपको बनाना है भाववाचक में, कोमल सर्दी से कांप रही है। बचपन से लिखना है मोहन बचपन में शरारती था। इस प्रकार देखिए कार्यपत्रक पूरा होता है। चलते हैं आपके अगले कार्यपत्रक चौदह पर। तो देखिए यहाँ पे आपका कार्यपत्रक चौदह आता है, इसमें दिया है दिए गए वाक्यों में से सही क्रम लिखिए। जैसे आपका लिखा है परधी पढ़ती कविता है, तो आपको इसमें देखिए परधी कविता पढ़ती है लिखा हुआ है, तो देखिए आपको इसी जगह क्रम में आपका नहीं लिखा है, तो आपको क्रम से बनाना है। रानी जाती है बस बाड़मेर, आपको देखिए आगे पीछे किया है, तो लिखना है रानी बस से बाड़मेर जाती है। ग नंबर का लिखना है रेलगाड़ी का सफ़र सुहाना होता है। घ नंबर में लिखना है घड़साना में बहुत अनाज होता है। और देखिए अंगा में आपको लिखना है अंशी उनतीस जून को जन्मदिवस मनाती है। इसके बाद देखिए दूसरा आता है आपका यहाँ पे, तो दूसरा देखिए क्या दिया है, वाक्यों में वाक्यों की स्थिति समझकर उसके बाद होने वाली संभावित घटना से मिलान कीजिए। तो देखिए आपको यहाँ पे करना कैसे है, यहाँ पे आपको चलिए यहाँ पे ये आंसर देते हैं हम। देखिए पुष्पा स्वच्छता को अपनाती है, तो उसमें उत्तर मिलाना है वह स्वस्थ रहती है। ताराचंद विद्यालय विद्यालय बहुत कम आता है, तो देखिए वह अनुत्तीर्ण हो जाएगा। भाई कम आएगा तो क्या होगा, यहाँ पे अनुत्तीर्ण हो जाएगा। ममता अपनी बच्ची घर पर भी पढ़ाती है, तो वह पढ़ने में होशियार होगी तभी पढ़ाती है। राजा प्रजा को बिना वजह दंडित करता है, इसका मतलब क्या है, जनता तख्ता पलट कर देगी। चैत्र महीना चल रहा है, तो इसका मतलब हो जाएगा देखिए यहाँ पे बैसाखी महीना आने वाला है। अनूप के पैर में चोट लग गई है तो कहाँ जाएगा, उसे अस्पताल जाना जरूरी है। इसके बाद देखिए तीसरा आता है, इसमें दिया है दिए गए वाक्यों को पढ़कर क्रमबद्ध लिखना है। देखिए वह अध्यापक को सम्मान करता है। मदन सुबह जल्दी उठता है, नहाने के बाद खाना खाकर विद्यालय जाता है, प्रातः सात बजे नहाता है, इसलिए अध्यापक भी उसे बहुत प्रेम करते हैं, वह मन ही मन लगाकर पढ़ता है। देखिए मदन सुबह उठकर जल्दी उठता है, वह सात बजे नहाता है, नहाने के बाद खाना खाकर विद्यालय जाता है और वह मन लगाकर पढ़ता है, इसलिए अध्यापक उससे बहुत प्रेम करते हैं और वह भी अध्यापकों का सम्मान करता है। इसके बाद देखिए चौथा आता है यहाँ पे, आप सुबह आठ बजे से दस बजे तक क्या क्या करते हैं, क्रमबद्ध लिखिए। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या लिखना है, देखिए उत्तर में लिखना है हम आठ बजे नाश्ता कर रहे हैं, करते हैं, नाश्ता करने के बाद विद्यालय जाने के लिए तैयार होते हैं, फिर विद्यालय जाते हैं। इस प्रकार देखिए यहाँ पर कार्यपत्रक समाप्त होता है। चलते हैं कार्यपत्रक पंद्रह पर। तो देखिए कार्यपत्रक पंद्रह में देखिए यहाँ पे लिखा है सांबा नगर में एक बुद्धिमान व्यक्ति रहता है, उसका नाम श्याम सुंदर है। उसी नगर में एक शरारती बंदर रहता है, वह नगर के लोगों को तंग करता है, कभी उनका कोई सामान ले जाता है तो कभी बर्तन, खाना, कपड़े आदि। सभी लोग उससे परेशान हो जाते हैं। एक दिन श्याम सुंदर ने बंदर को लालच देकर पकड़ लिया और जंगल में छोड़ आया। उसके बाद सभी आराम से रहने लगे। अब देखिए क्वेश्चन क्या दिया है इसमें, देखिए क्वेश्चन दिया है, ऊपर दी गई कहानी को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। लिखा है क्या, लिखिए, नगर में एक बंदर रहता था, तो आप जानते हैं कहानी में लिखा है सांबा, तो आपको सांबा करना है। सभी डैश डैश से परेशान थे, तो बंदर से परेशान थे। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है, नीचे दिए गए शब्दों में से उचित शब्दों का प्रयोग कर रिक्त स्थान भरिए। अब इसमें देखिए क्या लिखा है, तो आपको सामने की वेल में अंगूर लगे हैं, तो इन दोनों में आपको अंगूर करना है। ठंडी और ताप दिया, देखिए धरती तवे की तरह तप रही है, सभी डिब्बों पर एक जैसा निशान है, आपको कर देना है। लोमड़ी देखिए क्या मूर्ख है या चतुर है, तो आपको चतुर करना है। बुद्धिमान व्यक्ति का नाम क्या था, ये क्वेश्चन पूछा है, तो उत्तर देखिए, तो ये देखिए आपको जो उत्तर लिखना है इसमें, बुद्धिमान व्यक्ति का नाम श्याम सुंदर है। श्याम सुंदर ने बंदर को कैसे पकड़ा, तो बंदर को लालच देकर पकड़ा। पांचवा, सभी आराम से कब रहने लगे, तो जब श्याम सुंदर ने बंदर को जंगल में यहाँ पे क्या है छोड़ दिया। तो इस प्रकार देखिए कार्यपत्रक आपका पंद्रह भी समाप्त होता है। चलते हैं कार्यपत्रक सोलह पर। तो देखिए कार्यपत्रक सोलह में क्या दिया है, दिए गए वाक्यों के लिए आपको यहाँ पे एक शब्द बनाना है। जैसे आपका क्या लिखा है, साल का पहला महीना क्या होता है, जैसे आपका जनवरी होता है। हमारे पिताजी के पिताजी के कहलाते हैं, तो हमारे पिताजी के पिताजी हमारे दादाजी कहलाते हैं। जिस दिन स्कूल बंद रहता है उसे क्या कहते हैं, तो आपको देखिए यहाँ पे आपका छुट्टी होता है। जहाँ चार रास्ते मिलते हैं उसे चौराहा कहते हैं। बारिश के बाद आसमान में सात रंगों का समूह यहाँ पे क्या कहलाता है, देखिए आप जानते हैं यहाँ पे इंद्रधनुष कहलाता है। तो इनके आंसर देखिए कैसे लिखना है, तो आपको देखिए इस प्रकार से उत्तर लिखना है, दादाजी, रविवार, चौराहा और आपका इंद्रधनुष। इसके बाद देखिए नीचे दिए गए अनेक शब्दों के आपको लिखिए एक शब्द पर निशान लगाना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है जैसे छोटे भाई को कहते हैं, तो आप जानते हैं देखिए सिंपल सी बात है, छोटे भाई को क्या कहते हैं, जैसे आपका अनुज कहते हैं। इसी प्रकार देखिए का नंबर में लिखा है जहाँ अनाथ बच्चों को रखा जाता है क्या कहते हैं उसे, अनाथालय कहते हैं। तीन रंगों के मेल को क्या कहते हैं, तिरंगा कहते हैं। जो मिट्टी के बर्तन बनाता है उसे क्या कहते हैं, कुम्हार कहते हैं। इसके बाद देखिए लिखा है मिठाई बनाने वाले को क्या कहते हैं, तो मिठाई बनाने वाले को हलवाई कहते हैं। तीसरा नंबर देखिए दिए गए समूहवाची शब्दों के लिए उचित विकल्प चुनकर निशान लगाना है। तो देखिए क्या लिखा है इसमें, जैसे नोटों की, तो ये लिखा है ना नोटों की गड्डी, तो आपको इसमें निशान लगाना पड़ेगा, ठीक है। पर तो देखिए आपको चलिए आंसर दिखाते हैं इनके। देखिए समझिए यहाँ पे जैसे आपका होता है नोटों क्या होता है, क्या गड्डी होता है या फिर आपका लच्छी होता है, तो आपको गड्डी होता है, तो गड्डी पर आपको सही का निशान लगाना है। पर्वतों क्या होता है, कड़िया होती है क्या, नहीं होती है, यहाँ पे आपका श्रृंखला होता है, तो श्रृंखला वाले में आपको सही निशान लगाना है। फूलों क्या होता है, टुकड़ी होता है या फिर गुलदस्ता, तो आप जानते हैं गुलदस्ता होगा, तो आपको इस पे लगाना है। इसके बाद देखिए लोगों की क्या होता है, भीड़ होता है, इसलिए आपको इस पे लगाना है। जोड़ी तो होता नहीं है। भेड़ बकरियों क्या होता है, देखिए आपका यहाँ पे रेवड़ होता है। और सैनिकों के क्या होता है, झुंड होता है, टुकड़ी होती है, तो सैनिकों के आपका देखिए इसमें आपका टुकड़ी होती है। तो इस प्रकार देखिए यहाँ पे कार्यपत्रक ये भी समाप्त होता है। चलते हैं आपके अगले कार्यपत्रक सत्रह पर।
देखिए कार्यपत्रक सत्रह में दिए है, दिए गए शब्द जाल से संज्ञा शब्द आपको ढूंढ कर लिखना है। तो देखिए आपको इसमें आगरा लिखा है तो ताजमहल आगरा में है। बैल, देखिए बैल से क्या लिखना है, जैसे आपको इसमें बैल लिखा हुआ है तो बैल से आपको बनाना है। देखिए बैल हो गया, गधा हो गया, शेर हो गया और सलगम हो गया, मछली हो गया, आगरा हो गया, पंख हो गया। तो चलिए इनसे बनाते हैं। बैल से लिखना है, बैल खेती में काम आता है। गधा क्या होता है, गधा बहुत मेहनत करता है। शेर जंगल का राजा है। मछली नदी में मछली तैर रही है। सलगम में सलगम की सब्जी बनती है। और पंख से देखिए लिखना है, मोर के पंख सुंदर होते हैं। तो इस प्रकार देखिए आपको उत्तर करना है। इसके बाद देखिए दिए गए संज्ञा शब्दों के वाक्यों को पूरा कीजिए। देखिए सबसे पहले आपको इसमें क्या दिया है, यमुना दिया है। यमुना, दिल्ली, श्रीनगर, नर्मदा, गोदावरी और नई दिल्ली। तो देखिए यमुना के किनारे दिल्ली बसा हुआ है, नर्मदा और गोदावरी भारत की नदियाँ हैं, तो इस प्रकार आपको भरना है। डल झील श्रीनगर में है, भारत की राजधानी नई दिल्ली में है। इसके बाद देखिए जातिवाचक वाले क्या दिए हैं, तो आपको इसमें जातिवाचक वाले देखिए जंगल का सबसे बड़ा पशु हाथी करना है, हाथी है। लकड़ी वृक्ष से प्राप्त होता है। कोलकाता भारत का प्रसिद्ध शहर है, तो आपको यहाँ पे भरना है। और घ नंबर में देखिए किसान खेत पे हल चला रहा है। इसके बाद देखिए चौथा क्या दिया है, चौथा में दिया है समूहवाचक संज्ञाओं को चुनकर लिखिए। तो देखिए यहाँ पे समूहवाचक जैसे छत्ता लिखा है, श्रृंखला, दल और काफिला। तो मधुमक्खियों का देखिए क्या होता है, छत्ता सहतूत के पेड़ों पर लटका हुआ है। ऊँटों का देखिए काफिला होता है, तो मेले की शोभा बढ़ा रही है। पहाड़ों की श्रृंखला दुधिया चांदनी में नहा रही है। डाकुओं का दल अस्त्र शस्त्र के साथ घोड़ों पर सवार है। चलिए यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद चलते हैं कार्यपत्रक अठारह पर। तो इस पर देखिए लिखा है निम्नलिखित शब्दों के लिंग बताकर आपको यहाँ पे बताना है। जैसे सम्राट का देखिए आपका ये सम्राट लिखा है ना, तो आपको देखिए यहाँ पे आपका इसमें आपको लिंग बदलना है, ठीक है। तो सम्राट क्या है देखिए आपको बताना है कि आपका भाई ये पुल्लिंग है, क्योंकि आपका देखिए पुरुष जाति प्रतीत हो रहा है। नानी क्या है आपका स्त्रीलिंग बताना है। कौवा में आपको लिखना है पुल्लिंग, नदी के सामने लिखना है स्त्रीलिंग। कविता देखिए आपका स्त्रीलिंग है और सोमवार के आपका पुल्लिंग है, हाथी आपका पुल्लिंग है, हिमालय भी पुल्लिंग है, मोहिनी आपका स्त्रीलिंग है और कोयल भी आपका यहाँ पे स्त्रीलिंग है। इसके बाद देखिए दूसरा क्या दिया है, रेखांकित शब्दों के लिंग परिवर्तन कर रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। तो देखिए आपको देखिए बर लिखा है ना, तो बर का आपका यहाँ पे लिखा है बर और वधु को सब लोगों ने आशीर्वाद दिया। राधा का देखिए पुत्री का क्या हो जाएगा, पुत्र हो जाएगा, तो पुत्र दोनों ही गुणी हैं। गाय देखिए गाय हमें दूध देती है और बैल खेतों में काम करते हैं। मोर जितना सुंदर होता है मोरनी उतनी ही उतनी सुंदर नहीं होती है। लड़का का देखिए क्या हो जाएगा, लड़की हो जाएगा। तो एक ही किताब लड़का और लड़की दोनों पढ़ रहे थे। इसके बाद देखिए तीसरा दिया है टेबल पेन किताब घर पेड़ गाय बकरा केली राय और कारपत्रक। आपको इसमें देखिए यहाँ पर आपको लिंग छाट कर लिखना है। अब देखिए पुल्लिंग एक साइड करना है, यहाँ पे पुरुष जाति का जो प्रतीत होता है और स्त्रीलिंग आपका स्त्री जाति का। देखिए इसमें आपको टेबल, पेन, घर, पेड़, बकरा और आपका पे देखिए कार पत्रक, आपको ये देखिए क्या है आपका पुल्लिंग हो जाएगा, किताब और इसके साथ गाय हो गया, केली हो गया और आपका राय, ये आपके हो जाएंगे स्त्री लिंग हो जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से भर लीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपके हो गए ना कंप्लीट। इसके बाद देखिए आपका अगला आता है कार्यपत्रक 19। तो कार्यपत्रक 19 देखिए यहाँ पे आपका दिया है, सामने दिए गए अर्थ से मुहावरा का मेल कीजिए। देखिए आपको इतने सारे मुहावरा दिए हैं। अंधे की लकड़ी क्या होता है, तो आपका होता है एकमात्र सहारा। नाक में दम कर रखना क्या होता है आपका, यहाँ पे यहाँ पे देखिए आपको सभी लिखना है। देखिए जैसे आपका लिखना है नाक में दम कर रखना, तो यहाँ पे देखिए परेशान करना हो जाता है। क्या हो जाता है आपका परेशान करना। कमर कसना क्या होता है, देखिए यहाँ पे तैयार होना। कान पर जू न रेंगना, इसका मतलब किसी बात पर असर न होना। पीठ दिखाना यानी क्या होता है, देखिए कायरता दिखाना। और इसके बाद देखिए आपका इसमें आता है, देखिए आपको मैंने सभी आंसर मिला दिया है। इसके बाद देखिए दूसरा, नीचे लिखिए कोष्टक को शब्द में चयन में देखिए आपको पूरा करना है। तो अकल बढ़िया आपको भैंस यहाँ पे लिखना है। कुत्ते की दुम क्या होती है, देखिए हमेशा टेढ़ी होती है। और यहाँ पे देखिए आपको चलिए आंसर दिखा देते हैं। अकल बढ़िया भैंस भरना है इसमें, खा नंबर पर आपको टेढ़ी भरना है। ग पर देखिए भैंस के आगे बीना बजाना, ऊँट के मुंह में जीरा और बंदर ने क्या जाने अदरक का स्वाद। और इसके बाद देखिए तीसरा आता है, यहाँ पे मुहावरे का अर्थ लिखते हुए वाक्यों में प्रयोग करना है। तो देखिए यहाँ पे लिखना है, क्या लिखना है, टूट पड़ना, झपटना है, जैसे वह लड्डू पर देखते ही टूट पड़ा। खिल उठना मतलब क्या होता है, प्रसन्न होना होता है। बच्चों को आंगन में खेलते देख दादी माँ खिल उठी। ठान लेना क्या होता है, जैसे दृढ़ निश्चय कर लेना। मेरे ठान, मैंने ठान लिया है कि मैं बड़ा अफसर बनूंगा। इसके बाद देखिए दंग रह जाना क्या होता है, तो आश्चर्यचकित होना। एक किसान का बेटा प्रथम आ गया तो सभी लोग दंग रह गए। अब देखिए यहाँ पे लिखा है मुंह ताकना, तो अगर आपको इसके आंसर की बात करें तो देखिए मुंह ताकना पर आपको लिखना है दूसरों पर आश्रित होना। अब इसमें आगे लिखना क्या है, देखिए यहाँ पे लिखना है आपको रमेश को पैसों के लिए अपने माता पिता का मुंह ताकना पड़ता है। तो इस प्रकार देखिए आंसर करना है। इसके बाद आपका आता है कार्यपत्रक 20। तो यहाँ पर देखिए एक आपका कविता लिखा है, नाव लहर में मचल रही है, धीरे धीरे उछल रही है, कभी बड़ी कभी तेज़ी से बढ़ती, कभी कभी वह संभल रही है। तो आपको ये आपका कविता दिया है। अब इन कविता के आधार पर देखिए आपको उत्तर लिखना है। जैसे क्वेश्चन में क्या लिखा है, देखिए नाव उछल रही है, तो नाव कहाँ पे उछल रही है, आपका लहर पे, ठीक है। तो उत्तर आपको लहर करना है। नाव हमें लगती है, क्या लगती है, सुंदर लगती है। नाव कहाँ के लिए निकल रही है, तो नाव कहीं सैर के लिए निकल रही है। इसके बाद देखिए कविता को समझते हुए अपने शब्दों में लिखिए। तो नाव के बारे में बताया गया है कि नाव लहरों में मचल व उछल रही है, वह कभी तेज तो कभी संभलती है, हमें नाव सुंदर लगती है। इसके बाद देखिए ये क्वेश्चन दिया है विलोम शब्द वाले, तो चलिए आपको विलोम शब्द बताते हैं। देखिए आपको विलोम शब्द क्या लिखना है, जैसे पास पास का क्या लिख देना है आपको यहाँ पे दूर दूर, धीरे धीरे का लिखना है आपको तेज तेज, कभी कभी लिखना है आपका देखिए हमेशा हमेशा, और बड़ी बड़ी को लिखना है छोटी छोटी, सुंदर को लिखना है कुरूप या फिर असुंदर असुंदर, चलते चलते को लिखना है आपको रुकते रुकते। तो आपको इस प्रकार से आंसर करना है। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक आपका इक्कीसवां आता है, इसमें दिए गए वाक्यों में से विशेषता बताने वाले शब्दों को छांट कर लिखना है। जैसे काला हिरण बहुत सुंदर है, तो देखिए काला सुंदर लिखा है ना, तो आपको इसमें एक वर्ड लेना है, आपको देखिए आपको इसमें सुंदर लेना है। हिमालय पर्वत बहुत ऊंचा है, तो देखिए आपको इसमें ऊंचा करना है। बाग में हरे भरे पेड़ पौधे हैं, तो आपको हरे भरे लिखना है। कक्षा में तीस बालक पढ़ रहे हैं, तो आपको यहाँ पे तीस लिखना है। देखिए यहाँ पे आपको वाक्यों में विशेषता बतला रहा है जो। अब इसके बाद देखिए गन्ना बहुत मीठा होता है, तो मीठा आपको इसमें विशेषता हो जाएगा। सबसे कम लोग आए, देखिए इसमें आपका जो है सबसे कम लोग आए ना सभा में, तो आपका यहाँ पे कम आपका विशेषण हो जाएगा। सारी घास गाय को खिला दो, तो आपको यहाँ पे सारी करना है। इसके बाद देखिए दूसरा आता है, नीचे बॉक्स में दिए गए विशेषण शब्दों को वाक्यों में पूरा कीजिए। जैसे आपका देखिए मीठा लिखा है अंधेरा, आगे रंगीन, चौथा ताज़ा और गुलाबी, तो यह आम बहुत मीठा है। गली में देखिए चौथा मकान मेरा है, कमरे के भीतर अंधेरा है, कार के आगे का पहिया पंचर हो गया है और पलंग पर रंगीन चादर बिछी है। यह गाजर बहुत ताज़ा है, यह पहना था। रुबीना ने गुलाबी रंग का फ्रॉक पहनी हुई है। और इसके बाद देखिए आता है कार्यपत्रक बाईस, दिए गए शब्दों में से स्त्रीलिंग व पुल्लिंग शब्द छांटकर ढूंढकर लिखना है। अब देखिए यहाँ पे आपको जो इसमें दिया है माता टीना राम, किताब यमुना वैल, चिड़िया भाई, गायक शेर, जोगी और देवता। आपको इसमें देखिए स्त्रीलिंग वाले आपका टीना हो जाएगा, माता, किताब, यमुना। पुल्लिंग में देखिए राम, बैल, भाई और गायक। इसके अलावा देखिए आपको यहाँ पे ये भी लिख देना है चिड़िया, देवी और गायक और शेर और जोगी। इसके बाद देखिए वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। क्वेश्चन देखिए आपका दूसरा दिया है, दिए गए एक वचन शब्दों का बहुवचन शब्दों के साथ मिलान कीजिए। तो देखिए आपको इसमें कन्या लिखा है, तो कन्या का आपका हो जाएगा कन्याएं, सड़क का हो जाएगा सड़कें और पुस्तक का हो जाएगा पुस्तकें, मैं का हो जाएगा हम और फूल का हो जाएगा फूलों। इसके बाद देखिए आपका तीसरा आता है, खाली जगह पर आपको इसमें स्त्रीलिंग आपको बनाना है। अब देखिए यहाँ पे आपको जो है स्त्रीलिंग बनाएंगे, देखिए तो पिता का क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे माता हो जाएगा, माता घर का काम करती है। भाई का हो जाएगा बहन राखी बांधती है। मोर का देखिए आपका यहाँ पे मोरनी होगा, मोरनी सुंदर नृत्य करती है। कवि का आपको देखिए कवित्री हो जाएगा, कवयित्री कवि सम्मेलन में नहीं पहुंच पाई। इसके बाद देखिए बहुवचन बनाना है यहाँ पे, तो बहुवचन देखिए बच्चा का हो जाएगा बच्चे और खिलौना का हो जाएगा खिलौने, घड़ी का घड़ियाँ, महिला का महिलाएँ, संतरा का आपका संतरे, नदी का आपका नदिया। तो इस प्रकार से देखिए आपको आंसर कर लेना है। इसके बाद आपका आता है कार्यपत्रक तेईस। देखिए इसमें लिखा है नीचे कहानी के दो तीन बार आपको ध्यान से पढ़ना है और कहानी में दी गई खाली जगह में निम्न शब्दों को आपको भरिए। तो देखिए आपके इतने शब्द दिए हैं, इनके आपको सभी शब्दों को आपको भरना है। तो चलिए देखते हैं कैसे आपको भरना है। तो यहाँ पे देखिए ये कहानी आपका दिया है। तो सबसे पहले आपको देखिए इसमें आपको यहाँ पे क्या लिखना है, देखिए घोड़े पर सवार एक यात्री ने एक गांव के समीप विश्राम करने के उद्देश्य से पहले नंबर पर आपको घोड़े भरना है को रोका और वह स्वयं पेड़ की, देखिए दूसरे नंबर आपको यहाँ पे छाव लिखना है और आराम करने लगा। इसके बाद आपको तीसरी जगह पर घोड़े को चरने के लिए मैदान में मैदान में भर दीजिए, छोड़ दिया। घोड़ा चरते चरते दूर निकल गया जहाँ से कोई अजनबी हाँक कर उसे अपने साथ ले गया। तो आपको यहाँ पे सारे खाली स्थान पर इस प्रकार भरना है। कुछ समय पश्चात यात्री को अपने घोड़े की चोरी के विषय में पता लगा। इसने उधर उधर नज़र दौड़ाई, कुछ दूरी पर उसे डंडा पड़ा हुआ दिखाई दिया। उसने वह डंडा उठाया और गांव में पहुंचकर जोर जोर से चिल्लाने लगा, जिससे भी मेरा घोड़ा चुराया है उसे तुरंत लौटा दे। इसके बाद देखिए आपको ये आपको देखिए लौटा दे तक तो हो गया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे उसे तुरंत लौटा दे हो गया ना यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ तक कहाँ तक हो गया, कुछ समय पश्चात हो गया, तो कुछ समय पश्चात। इसके बाद देखिए आपको यहाँ आगे जिसने भी मेरा घोड़ा चुराया है उसे तुरंत वापस लौटा दिया, यहाँ तक हो गया था। इसके बाद आगे एक अजनबी गांव में इस प्रकार चिल्लाते देखकर सभी लोग उसके पास एकत्रित हो गए। एक बार फिर चिल्लाते हुए कहा, चोर को अंतिम चेतावनी दे रहा हूँ कि वह घोड़ा लौटा दे, नहीं वह पहले करूँगा जो पहले किया था। ठीक है, इसके बाद देखिए डर के मारे भयभीत चोर ने यात्री उसका घोड़ा लौटा दिया और यात्री अपने घोड़े को पाकर खुश हुआ। एकत्रित हुए लोग चोर यात्री के पास आए तथा बोले, यह तो बताइए कि आपने पहले क्या किया था? मैंने एक नया घोड़ा खरीद लिया था, यात्री ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। तो इस प्रकार देखिए आपको उत्तर करना है। इसके बाद आपका कार्यपत्रक चौबीसवां आता है। नीचे दिए गए शब्दों को शुद्ध करके आपको लिखना है। देखिए सबसे पहले आपको क्या दिया है, यहाँ पे आपका लिखा है जैसे आपका देखिए शुद्ध बाहर लिखा है, तो आपको देखिए बाहर नहीं होता, आपको यहाँ पे बारह लिखना है। और इसके बाद देखिए शारीरिक के जगह में आपको देखिए शारीरिक आपका देखिए जो आपका यहाँ पे इस प्रकार से कर लेना है, छोटा सा होगा, इसमें बड़ा सा दिया है। अधीन आपका बड़ा नहीं होता, इसमें छोटा होता है। दिवाली में देखिए आपका दीपावली आपको लिखना है। ठीक है, इसी के साथ देखिए पत्नी आपका यहाँ पे गलत लिखा है, पत्नी आपको इस प्रकार करना है। बीमारी में देखिए आपका बड़ी भी होता है तो बीमारी हो जाएगा। चिन्ह में देखिए आपको यहाँ पे चिन्ह इस प्रकार से करना है। मिठाइयों के आपको जगह में देखिए आपको मिठाइयाँ लिखना है, बड़ी की मात्रा आपका एक ही होता है, आपका मात्रा नहीं चढ़ाना है। इसके बाद देखिए इसमें आपका दूसरा आता है, अशुद्धियाँ दो तरह की होती हैं, शब्द संबंधी तथा वाक् संबंधी।
रचना संबंधी अशुद्धियाँ, जैसे आपका लिखा क्या देखिए बाहर से कोई बुला दो, तो बाहर से किसी को बुला दो आपको शुद्ध है आपका ये होगा। वहाँ अनेक लोग थे तो वहाँ अनेक लोग थे। इसके बाद मेरे को तुम्हारे से कुछ कहना है तो मुझे तुमसे कुछ कहना है, ये आपका शुद्ध होगा। नाना जी खाना ले, तो अब देखिए नाना जी खाना खा लो। लड़का पढ़ रहे हैं तो देखिए लड़के पढ़ रहे हैं करना है। दिव्या को तीन भाई हैं, देखिए तो आपका दिव्या के तीन भाई हैं, ये आपका शुद्ध रूप होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका हो गया ये आंसर। यहाँ पे अगला आपका आता है देखिए यहाँ पे दिव्या के तीन भाई। इसके बाद आपको सातवां लिखना है, विपुल खाना खाता सो गया, तो विपुल खाना खाते खाते सो गया। तो, तो तुम तुम्हारा काम करो, तो इसका सही आपको हो जाएगा तुम अपना काम करो। कृपया करें मेरी बात सुनिए, तो इसमें लिखना है कृपया मेरी बात सुनिए। क्या आप दूध पी लिए हैं, क्या आपने दूध पी लिया है, तो आपका ये शुद्ध रूप होगा। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक पच्चीस आता है आपका अंतिम। गर्मियों के दिनों में एक चींटी बहुत ही प्यासी थी। यहाँ पे पद्यांश को पढ़कर आपको समझ के साथ उत्तर को देना है। कुछ देर चलने के बाद देखिए आपका एक पूरा कहानी दिया है, कहानी को आप छोड़ते हैं, हम सभी क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। देखिए लिखा है कबूतर ने चींटी के लिए पत्ता फेंका। देखिए एक बार पढ़ लेते हैं। तो गर्मियों के दिन की बात है, एक चींटी बहुत प्यासी थी, ठीक है, क्या थी, प्यासी थी। कुछ देर चलने के बाद एक नदी के पास पहुँची और सामने पानी था, लेकिन सीधी नदी में नहीं जा सकती थी। वह पत्थर पर चढ़ गई और उसने पानी की कोशिश की, लेकिन सीधी नदी में गिर गई। उसी नदी के किनारे एक पेड़ की टहनी कबूतर बैठा था। उसने चींटी को पानी पे गिरता देखा और उसने चींटी की मदद के लिए देखिए तेजी से एक पत्ता तोड़कर नदी में चींटी के पास फेंक दिया, जिससे चींटी उस पत्ते पर चढ़ गई। थोड़ी देर बाद पत्ता तैरता हुआ नदी के किनारे पहुँच गया और चींटी ने पत्ते पर छलांग लगाई और किनारे पर आकर पेड़ पर बैठे कबूतर को धन्यवाद दिया। अब देखिए यहाँ पर कबूतर ने चींटी के लिए पत्ता देखिए क्यों फेंका था, वहाँ पे आपको उसके मदद करने के लिए। डूबते को तिनका का सहारा से आप क्या समझते हैं, इसका मतलब होता है परेशानी में थोड़ी मदद मिलना। इसके बाद देखिए तीसरा क्या लिखा है, कबूतर के स्थान पर आप अगर होते तो चींटी की मदद कैसे करते, तो हम भी चींटी को किसी पत्ते या लकड़ी के सहारे ऊपर चढ़ाकर बाहर छोड़ देते। क्या आपने भी कभी किसी की मदद की है, अपने शब्दों में लिखिए। तो हाँ, हमने भी एक बार अंधे व्यक्ति की व्यक्ति को क्या है सड़क पार करवाई थी। इसके बाद देखिए पांचवें लिखना है, नीचे दी गई स्थिति पर आप क्या करेंगे। तो स्कूल में अगर भूकंप आ जाए क्या करेंगे, तो सभी के साथ खुले स्थान में जाएंगे, फिर बाहर जाएंगे और घर का पता भूलने पर क्या करेंगे, पुलिस या किसी अच्छे व्यक्ति से मदद लेंगे। घर में चोर घुसने पर क्या करेंगे, जोर से चिल्लाएंगे और पुलिस को सूचना देंगे। परीक्षा में प्रश्नों के उत्तर ना आने पर क्या करेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से आंसर कर लेना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका आकलन आता है, तो आकलन कैसे करना है, देखिए आकलन तीन में यहाँ पे तो आकलन तीन का उत्तर देखते हैं, लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं। देखिए आपको करना है चिड़िया का बहुवचन रूप कौन सा होगा, तो चिड़िया हो जाएगा। इसी के बाद देखिए यहाँ पे लिखा है कविता के पास पाँच पेंसिल है, तो देखिए आपको वाक्य में विशेषण कौन सा है, तो आपका देखिए यहाँ पे आपके जो है पाँच आपके इसमें क्या होगा, विशेषण होगा। इसके बाद देखिए तीसरा हो गया है। चौथा नंबर देखिए शब्द के शुद्ध रूप पर निशान लगाइए, तो देखिए आपका परीक्षा इसमें शब्द है। पांचवा क्या दिया है, निम्न शब्दों के लिए लिंग बदलकर पुनः लिखिए। तो शिक्षक बच्चों को पढ़ा रहे हैं, तो आपको देखिए शिक्षिका बच्चों को पढ़ा रही है, आपको ये लिखना है। इसके बाद खा नंबर देखिए, इसमें छात्र पाठशाला जा रहे हैं, तो लिखना है छात्राएं पाठशाला जा रही हैं, तो आपको लिंग बदल देना है। यहाँ पे आपका देखिए छात्र आपका पुल्लिंग है, तो आपको इसमें छात्राएं स्त्रीलिंग करना है। इसके बाद देखिए छः नंबर में क्या दिया है, तो छः नंबर में आपको यहाँ पे दिया गया है घड़े में एक वचन और बहुवचन शब्द जो आपका दिया गया है, इसमें आपको देखिए अलग अलग करके आपको लिखना है। जैसे आपको इसमें एक वचन वाले कौन हो जाएंगे, भाषा, और इसके साथ आपका हो जाएगा स्त्री, टोपी और झोपड़ी। बहुवचन में आंखें, घड़ियाँ, हांडियाँ और कमीजें। तो आपको देखिए छांट पकड़ लिखना था। इसके बाद आपका जो है देखिए अगला आपका क्या है, यहाँ पे अगला जो आपका दिया गया है आकलन में आपको देखिए यहाँ पे सातवां देखिए निम्न वाक्यों में विशेषण छांटकर आपको लिखना है। देखिए आसमान में काले बादल छा रहे हैं, तो विशेषण इसमें आपका काले हो जाएंगे। ये बहुत स्वादिष्ट गुलाब जामुन है, तो आपको इसमें स्वादिष्ट करना है। अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध करिए। हम हम खाना खा लिए, तो आपको उत्तर में लिखना है हमने खाना खा लिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लड़के पढ़ रहे हैं, तो आपको लिखना है लड़के पढ़ रहे हैं। अब देखिए नौ नंबर पर निम्न शब्दों को शुद्ध आपको करके लिखना है। तो शारीरिक को देखिए आपको यहाँ पे बड़ा सा करना है। आशीर्वाद को देखिए आपको इस प्रकार लिखना है। क्षमा को आपको यहाँ पे क्षमा इस तरह लिखना है। त्यौहार को आपको शुद्ध करके इस प्रकार लिखना है। इसके बाद देखिए दसवीं में आपको देखिए गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर देना है। तो गधा जंगल में क्या कर रहा था, तो गधा जंगल में घास चर रहा था। गधे के मालिक का क्या नाम था, तो गधे के मालिक का नाम सुखिया था। इसके बाद देखिए यहाँ पे कार्यपत्रक 26, तो देखिए आपको इसमें जो है सबसे पहले आपका दिया गया है व्यवहारिक व्याकरण वाक्यों में क्रियाकाल को पढ़कर समझकर लिख पाना। पहला क्वेश्चन क्या दिया है, सही विकल्प पर आपको सही का निशान लगाना है। जैसे रमा ने खाना बना रही है, तो आपको बताना है, जैसे आपका इस पे देखिए ये आपका जो वाक्य है ना जिसमें आपका रही है होता है वो आपका वर्तमान काल का होता है, तो ये आपको तो खुद बताया गया है। अब आपको इसमें उत्तर देना है कि कुत्ता भौंक रहा है, तो क्या वर्तमान है, भविष्य है या फिर भूतकाल है, तो आपको भूतकाल पर इसमें जिसमें आपका रहा था होता है उसमें भूतकाल होता है। खा नंबर देखिए पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं, तो इसमें देखिए जहां आपका रहे है रही है होता है वहां पे आपका वर्तमान काल होता है। और इसके बाद देखिए आपका आता है ग नंबर चित्रकार चित्र बना रहा है, तो आपको बताना है इसमें कौन सा होगा, वर्तमान काल, भविष्य काल, भूतकाल, तो आपको भविष्य काल पर गोला करना है। बादल गरज रहे हैं, तो आपको इसमें बताना है आंसर, तो आपको इसमें भूतकाल पर राइट का निशान लगाना है। इसके बाद देखिए दूसरा दिया है, दिए गए वाक्यों में क्रिया के रेखांकित करके उनका काल बताना है। वह सिनेमा गया होगा, जैसे आपको बताया गया कि भूतकाल है। अंजू पढ़ रही है तो रही है जिसमें होता है उसमें आपका वर्तमान काल होता है। तेज आंधी आई थी तो इसमें देखिए आपका थी लिखा है, था थी थे आपका यहाँ पे भूतकाल का होता है। लिखेंगे लिखेगी आपका इस प्रकार से भविष्यकाल होता है। आ जाना, कल तुम आ जाना, ये आपका देखिए भविष्य की बात कर रहा है तो आपको भविष्य काल हो जाएगा। हम शाम को बाजार जाएंगे, अब देखिए गया तो है नहीं, जाएगा, यानी आपका ये भी आपका भविष्य काल हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे आता है तीसरा, क्रिया का उचित रूप लिखकर वाक्यों को पूरा कीजिए। अब देखिए इसमें लिखा है खेलना वर्तमान काल का, जाना भूतकाल का, जाना भविष्यकाल, बोलना भूतकाल। आपको यहाँ पे इसके आधार पर तो वर्तमान काल में आप जब बनाएंगे तो जैसे मोहन हॉकी खेल रहा है, और भूतकाल का बनाएंगे जाना जाना का यूज करके क्रिया का, तो आपको यहाँ पे देखिए सब छात्राएं घर चली गई हो जाएगा। मैं कल दिल्ली जाऊंगा, सुधा ने झूठ बोला था, हम विद्यालय जा रहे हैं, तो आपको इस प्रकार से उत्तर करना है। इसके बाद देखिए आता है आपका चौथा, नीचे लिखे गए वाक्यों के सामने उनका काल लिखिए। देखिए सलीम खाना खाएगा बताया गया है कि भविष्यकाल में, क्योंकि खाएगा जिसमें गागे गी आता है भविष्यकाल होता है। रही है देखिए बता रहा है कि आपका ये वर्तमान काल का है। खेलने जाएंगे, अब जाएंगे भविष्य की बात कर रहा है तो भविष्यकाल हो जाएगा। संभावना है देखिए तो आपका ये देखिए आपका भूतकाल का हो जाएगा, बारिश होने की संभावना है। मुझसे भूल हो गई तो आपका देखिए आप ये आपका भूतकाल का है। मुंशी प्रेमचंद ने नई किताबें लिखी, ये आपका भूतकाल का होगा। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक आपका आता है सत्ताईस, इसमें आपका दिया गया है निम्न वाक्यों में क्रिया संबंधी अशुद्धियां हैं उन्हें ठीक करके लिखिए। जैसे आइए खाना खा लें, तो आपको इसमें उत्तर लिखना है आइए खाना खा लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपको देखिए यहाँ पे अशुद्धियां हैं उसे शुद्ध करना है। मैं आज पढ़ने नहीं आएगा तो आएगा तो होगा नहीं, मैं आज पढ़ने नहीं जाऊंगा, इस प्रकार से लिखना है। यह मैंने करा है तो आपको शुद्ध करना है, यह मैंने किया है। इसके बाद देखिए घा हो गया। इसके बाद अंगा देखिए कोमल ने गाना गाई, तो आपको इसको शुद्ध करके लिखना है कोमल ने गाना गाया। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है दूसरा, नीचे दिए गए वाक्यों को क्रिया शब्दों पर गोला लगाना है। देखिए आपको जैसे यहाँ पे लिखा है, जैसे आपका इसमें यहाँ पे क्या है, आज भूख के मारे प्राण निकल गए, तो निकलना में देखिए आपको यहाँ पे आपको इसमें क्या करना है, वाक्यों का क्रिया शब्दों पर गोला करना है। देखिए हम आपको अच्छी चीज़ खिलाएंगे तो आप, आपको इसमें खिलाएंगे में गोला करना है। हम लोग लोमड़ी को मज़ा चखाएंगे तो चखाएंगे। कुएं में झांक रहे थे तो आपको देखिए इसमें झांक कर देखिए, आपको यहाँ पे देखिए करना है। अशोक ने नदी में आपका तैर तैरना देखिए गोल लगाना है। दीपिका सुबह से खेल रही है तो खेल में आपको यहाँ पे गोला करना है। अब इसमें देखिए इनके क्रिया लिखना है, निकलना, खिलाना, चखना, देखना, तैरना और आपका खेलना, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं यहाँ पे आता है तीसरा, नीचे दिए गए शब्दों का खाली स्थान पर प्रयोग करके आपको वाक्य बनाना है। देखिए अध्यापक बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो आपको इसमें पढ़ाना जैसे आपका हो गया क्रिया, तो इसी प्रकार देखिए सुनाना से आपको बनाना है। तो देखिए दादी जी कहानी सुना रहे हैं। अब देखिए रवि ने क्या है, पकाना से हो जाएगा पकाया। अब यहाँ से देखिए आपको इसमें लिखना से बनाना है, तो लिखना से आप जब बनाएंगे तो पुत्र ने पिता को पत्र लिखा। देना से बना लेना है, प्रधानाचार्य ने भाषण दिया। जाना से आपको लिखना है, देखिए तुम घर कब जाओगे, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे कार्यपत्रक सत्ताईस कंप्लीट होता है। अब आपका आता है कार्यपत्रक अट्ठाईसवां। तो इसमें दिया है देखिए दिए गए वाक्यों की क्रियाओं के लिए विशेषण शब्द लिखकर आपको देखिए वाक्यों को दोहराना है। जैसे बच्चा दूध पीता है तो आपको उत्तर में लिखना देखिए बच्चा मीठा दूध पीता है, मीठा आपका देखिए इसमें विशेषण है। गाय घास चरती है तो आपको लिखना है गाय हरी घास चरती है, तो हरी आपका इसमें विशेषण हो जाएगा। वह गाना गाता है तो देखिए वह बहुत अच्छा गाना गाता है, अच्छा इसमें आपका विशेषण होगा। नदी बहती है देखिए तो आपको इसमें विशेषण लिखिए नदी तेज बहती है, तो आपको इस प्रकार से देखिए विशेषण वाले शब्द बनाने हैं। इसके बाद देखिए आपका आता है इसमें देखना। अब देखिए यहाँ पे दूसरा आता है दिए गए शब्दों में से वाक्य बनाइए। गाती से आपको जैसे वाक्य क्या बनाना है, कोयल सुरीला गाती है। उठना, उठता से देखिए लिखना है राम जल्दी उठता है। हंस से क्या करना है, मोहन जोर से हंस रहा था। लिख से लिखा है मैंने पत्र लिखा। देखता है तो देखिए मैं प्रतिदिन मैच देखता हूँ, तो आपको इस प्रकार से उत्तर लिखना है। इसके बाद देखिए तीसरा क्रिया विशेषण आपको छांटना है। जैसे बादल जोर से गरज रहा है तो आपका देखिए क्रिया विशेषण क्या है, जोर से, और क्रिया का आपका देखिए इसमें लिखा है गरज रहा है, तो इसमें देखिए तुम कहाँ जा रहे थे, तो आपको इसमें कहाँ क्रिया विशेषण होगा, और इसमें देखिए आपका हो जाएगा क्रिया क्या है, जा रहे हैं। अब इसके अलावा देखिए यहाँ पे लिखा है चोर चुपके से भाग गया, तो चुपके से देखिए आपका क्रिया विशेषण है और क्रिया हो जाएगा भाग गया। वह खिलखिलाकर हंस दिया, तो खिलखिलाकर आपका देखिए इसमें क्रिया विशेषण है और हंस दिया देखिए आपका इसमें क्रिया हो जाएगा। इसके बाद देखिए चौथा आपका दिया है अकर्मक क्रिया में कर्म नहीं होता, जैसे लड़का पढ़ता है। तो आप देखिए अकर्मक वाले बताना है, तो देखिए आपको इनमें जो है नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए और अकर्मक सकर्मक लिखिए। चित्र ऋचा चित्र बना रही थी। अब देखिए यहाँ पे जो है ना वो अगर लिखता कि ऋचा बना रही थी तो हमको मालूम नहीं था कि यहाँ पे क्या बना, लेकिन वो चित्र बना रहा है मतलब इसमें कर्म है, इसलिए आपको सकर्मक लिखना है। मनु पानी भरता है। अब देखिए अगर लिखा होता मनु भरता है तो क्या भरता है पता नहीं होता, तो हम लिख देते अकर्मक, लेकिन इसमें पानी भर रहा है तो पानी आपका एक कर्म है, पानी भरना, तो आपको इसमें सकर्मक करना है। नवीन दौड़ता है। अब देखिए यहाँ पे नवीन सुबह चार बजे दौड़ता है। अगर टाइम होता तो हम यहाँ पे सकर्मक करते, लेकिन नहीं दिया है तो आपको अकर्मक करना है। मैं गाता हूँ, अब देखिए गाना आसान है, लेकिन मैं गाना गाता हूँ, अगर गाना लिखा होता तो यहाँ पे हम सकर्मक करते, लेकिन यहाँ पे गाना नहीं लिखा है तो आपको अकर्मक करना है। इसके बाद देखिए चिड़िया उड़ रही है तो आपको इसमें चिड़िया अगर आसमान में उड़ रही है लिखा होता तो आसमान उसका कर्म हो जाता तो आपका सकर्मक आता, लेकिन आपका यहाँ पे नहीं लिखा है तो इसलिए आपको यहाँ पे अकर्मक कर देना है। इस प्रकार से देखिए कार्य पत्र आपका यहाँ पे ये भी कंप्लीट होता है। अगला देखते हैं कार्यपत्रक उनतीस। अब देखिए कार्यपत्रक उनतीस में क्या दिया है, रिक्त स्थानों में उचित संबंध बोधक शब्द का लिखकर वाक्य पूरा कीजिए। लिखा है कि अपेक्षा के द्वारा, के किनारे, के संग, के ऊपर। देखिए छत के, तो छत के आपको यहाँ पे लिखना है के ऊपर मुर्गा बैठा है। दूसरा में नदी के किनारे साधु की कुटिया है। तीसरा लिखना है मोहिनी अपने भाई के संग स्कूल जाती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपको घ नंबर में लिखना है मुझे सेब की अपेक्षा आम पसंद है। दूसरा देखिए दो वाक्यों को जोड़कर वाक्य बनाना है। अब इसमें जैसे पहले क्या लिखा है, साहिल थक गया था और वह सो गया। तो देखिए यहाँ पे जोड़कर बनाना है तो साहिल थक गया इसलिए वह सो गया। इस प्रकार से आपको यहाँ पे जोड़कर बनाना है। ख नंबर पर देखिए क्या लिखा है, लिखा है साहिल थक गया वह सो गया तो हो गया था आपका। ख नंबर यह हिंदी की पुस्तक है और मुझे यह पसंद है। तो आपको देखिए उत्तर में क्या लिखना है, यह हिंदी की पुस्तक है और मुझे यह पसंद है। इसी प्रकार देखिए आपको आगे भी लिखना है यहाँ पे, वह बहुत तेज चली और घर जल्दी पहुँच गया, तो उत्तर में लिखना है वह बहुत तेज चली इसलिए वह घर जल्दी पहुँच गया। आज बहुत बारिश हो रही है, ओले भी पड़े हैं, तो आपको लिखना है आज बहुत बारिश हो रही है और ओले पड़ पड़े हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए तीसरा आता है आपको इसमें दिए गए खाली स्थानों को उचित अवयव लगकर आपको भरना है। तो श्रुति के देखिए साथ नेहा पढ़ रही है, परिश्रम से पढ़ाई करो ताकि परीक्षा सफल हो सके। राम तो आया लेकिन श्याम नहीं आया, जब सर्दी पड़ती है तब गर्म कपड़े पहनते हैं। इसके बाद देखिए चौथा आता है वाक्यों में दिए गए संबंध बोधक शब्द छांट कर लिखना है। तो प्यास के मारे बुरा हाल है, तो आपको देखिए के मारे इसमें देखिए आपका संबंध बोधक हो जाएगा। मेरा घर मंदिर के पास है, तो के पास देखिए इसमें आपका क्या होगा संबंध बोधक। मैं गोपाल के बिना, तो के बिना इसमें देखिए संबंध बोधक होगा। राम के आगे, तो के आगे देखिए इसमें आपका संबंध बोधक हो जाएगा। इस प्रकार से कार्यपत्रक कंप्लीट होता है। चलते हैं अगले कार्यपत्रक तीस पर। तो इसमें देखिए एक आपका गद्यांश दिया है, इसी को पढ़कर आपको उत्तर देना है कि हम पुराने शहर में बनी ऐतिहासिक हवेलियों को देखने के लिए भूल भुलैया जैसी गलियों में पहुँचे। गाइड के मार्गदर्शक में बढ़ते हुए हमने पटवों की हवेली, सालम सिंह की हवेली, नाथमल की हवेली देखी और ये हवेली करीब 300 साल पुरानी है और ये हवेली देखने के लिए अद्भुत है। ये हवेली गर्मियों में ठंडी और जाड़ों में गर्म रहती है। तो इस प्रकार से देखिए बताना है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है, गाइड का कार्य क्या होता है, तो आपको यहाँ पे राइट निशान लगाना है, मार्गदर्शन करना। दूसरा देखिए पुराने शहर की हवेलियाँ कितने तक पुरानी थी, तो आपको देखिए उसके आधार पर आपका 300 साल पुरानी थी। आपको जैसे इसे पढ़ेंगे देखिए आपको अभी लिखा है 300 साल पुरानी थी। इसके बाद देखिए तीसरा क्या दिया है, तीसरा दिया है प्रमुख हवेलियों के नाम क्या है। देखिए पटवों की हवेली, सालम सिंह की हवेली और नथमल की हवेली। इसके बाद देखिए यहाँ पे चौथा दिया है, क्यों ऐसा होता है कि हवेलियाँ गर्मियों में ठंडी और जाड़ों में गर्म रहती हैं। तो देखिए दीवारें मोटी-मोटी होती हैं जो इंसुलेशन का काम करती हैं, तो बाहर की सर्दी या फिर गर्मी का असर अंदर कम होता है। पांचवा दिया है ऐतिहासिक शब्द का अर्थ बताकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो लिखिए इतिहास से संबंध रखने वाला आपका इसका ऐतिहासिक अर्थ होगा और प्रयोग करना है म्यूजियम में रखिए ऐतिहासिक चीज़ें रखी जाती है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका ये तो हो गया। आपका अगला दिया गया है इसमें दिए गए अनुच्छेद का संकेतों के द्वारा आपको पूरा करना है। घोंसला, पेड़, गाना, मजे, गौरैया, घर, रोशनदान। देखिए पहले जगह पर आपको देखिए एक दिन गौरैया सीढ़ी पर घर के अंदर घुस गई और रोशनदान पर जा बैठी, ठीक है, और बड़े मजे से गाना गा रही थी। एक नीचे से और चींची करने लगी और वह उड़कर पेड़ पर जा बैठी जहां उसका घोंसला था। तो इस प्रकार देखिए कार्यपत्रक ये भी समाप्त होता है। तो हमने 30 तक का यहाँ पे देख लिया है। चलते हैं अब इसके बाद आपका आकलन 4 पर। तो आकलन 4 में देखिए यहाँ पे आपका दिया गया है माँ रसोई घर में चाय बना रही है, तो वाक्य में क्रिया क्या है, तो आपको बना रही है करना है। हमने खाना खाया था, तो वाक्य में कौन सा काल है, इसमें आपको भूतकाल करना है। मेरी दादी ने कहानी सुनाई, तो देखिए इसमें आपका क्या होगा, भूतकाल होगा। और बच्चा फल खाता है, तो इसमें आपका वर्तमान काल। रमेश कपड़े धुलवाएगा, तो आपको इसमें भविष्य काल करना है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित रेखांकित क्रियापदों का आपको काल लिखना है। दादी ने कहानी सुनाई, तो आपको देखिए इसमें भूतकाल। बच्चा फल खाता है वर्तमान काल। रमेश कपड़े धुलवाएगा भविष्यकाल। ये देखिए आप कर लिए थे। चौथे नंबर पर निम्नलिखित वाक्यों में संबंध बोधक लिखिए, तो देखिए इसमें आपका संबंध बोधक से पहले हो जाएगा, मोहन से पहले अनिल आया। मेज के ऊपर दूध रखा, तो के ऊपर आपका देखिए इसमें हो जाएगा। विद्यालय के पीछे पार्क है, तो के पीछे इसमें आपका हो जाएगा। इसके बाद देखिए निम्नलिखित वाक्यों में उचित क्रिया लगाकर वाक्यों को पूरा कीजिए। कल हम दिल्ली जाएंगे। तीसरा नंबर लिखा है माँ चाकू से सेब काट रही थी। इसके अलावा देखिए बालक मैदान में खेल रहा है, लड़की अखबार पढ़ रही है। इसी के साथ देखिए छः नंबर में दिया है निम्नलिखित वाक्यों में से क्रिया विशेषण शब्द छांट कर लिखिए। मोहन बहुत पढ़ता है, तो बहुत देखिए इसमें क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका क्रिया विशेषण। पिताजी अचानक कमरे में आ गए, तो इसमें अचानक आपका देखिए यहाँ पे उत्तर में लिख देना है छांट कर, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका लिखा है दिए गए वाक्यों में क्रिया सकर्मक है या अकर्मक आपको लिखना है। तो रोहित क्रिकेट खेल रहा है तो आपको इसमें सकर्मक करना है। मयंक नाच रहा है, आपको यहाँ पे अकर्मक। दादी जी बच्चों को कहानी सुना रही है, इसमें आपको सकर्मक कर देना है। इसके बाद देखिए आठवां दिया है, पद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो आपको देखिए क्या दिया है, तीन रंग का झंडा प्यारा, सबसे सुंदर सबसे न्यारा, रंग गेरुआ त्याग सिखाता, हरा रंग हरियाली लाता, शांति सोच से रंग बतलाता, देशभक्त सारे मिलकर जाओ, इसे उठाकर कदम बढ़ाओ। झंडे का आपके कितने रंग होते हैं? देखिए आपको तीन रंग होते हैं। झंडे का हरा रंग किसका प्रतीक है? तो देखिए आपका यह हरियाली का प्रतीक है। इसके साथ देखिए झंडे का सफ़ेद रंग किस भाव का प्रतीक है? तो शांति के भाव को बताता है। उपयुक्त काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है? तो आपको यहाँ पे तिरंगा करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका हो गया। इसके बाद आपका देखिए चलते हैं आपका यहाँ पे जो है आकलन समाप्त होता है। अब चलते हैं आपका कार्यपत्रक इकतीस पर। चलिए यहाँ पर देखिए कार्यपत्रक आपका इकतीस आता है। इसमें आपका देखिए एक चित्र दिया है, संदर्भ अनुसार अभिव्यक्ति दे पाना। तो आपको यहाँ पे चलिए आंसर बताते हैं। तो आंसर में देखिए क्या लिखा है, ऊपर दिए हुए चित्र को देखकर बताइए विद्यालय में इस तरह का आयोजन किया जाता है, कब किया जाता है? तो आपको देखिए स्वतंत्रता दिवस पर आपको राइट का निशान लगाना है। इस चित्र में क्या हो रहा है अपने शब्दों में लिखना है। तो स्वतंत्रता दिवस पर मुख्य अतिथि द्वारा झंडारोहण हो रहा है, सभी विद्यार्थी और शिक्षक उपस्थित हैं, उत्तर लिखना है। तीसरा क्वेश्चन दिया है, आपके विद्यालय में कौन-कौन से पर्व मनाए जाते हैं? देखिए स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, गांधी जयंती, वार्षिकोत्सव और शनिवासरी गतिविधि और अन्य महापुरुषों की आपका जयंतियाँ होती हैं, ठीक है। तो दो अक्टूबर को देखिए गांधी जयंती होता है, आप जानते ही हैं, और पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस और छब्बीस जनवरी को गणतंत्रता दिवस होता है, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे आता है चौथा क्वेश्चन, विद्यालय में मनाए जाने वाले उत्सवों में क्या-क्या कार्य होता है? तो विद्यालय की साफ सफाई, सजावट, मेहमानों को पानी, पानी पिलाना, नृत्य व अभिनय में भाग लेना, मिठाई वितरण आदि कार्यों में सहयोग। इसके बाद देखिए यहाँ पे आता है कार्यपत्रक आपका बत्तीसवां, व्यवहारिक व्याकरण और क्रिया विशेषण को समझकर प्रयोग करना है। निम्नलिखित वाक्यों में क्रिया विशेषण शब्द छांटकर लिखना है। अब देखिए जी क्या लिखा है, जल्दी चलो जिससे वहाँ तक पहुँच सके। इसमें क्रिया विशेषण जैसे आपका जल्दी दिया है चलो, तो इस वाले वाक्य में सलीम बहुत पढ़ता है, बहुत इसमें क्रिया विशेषण और पढ़ता है देखिए इसका आपका क्रिया हो जाएगा। नीता एकदम सच बोलती है, तो देखिए इसमें एकदम सच आपका जो है क्रिया विशेषण और बोलती आपको क्रिया करना है। माँ अपनी संतान को बहुत चाहती है, तो बहुत देखिए इसमें क्रिया विशेषण हो जाएगा। और इसके साथ देखिए यहाँ पे आपका चाहती इसमें आपका क्रिया हो जाए, तो देखिए इसमें आपको देखिए सविता बाहर खेल रही है, खेल रही है आपका इसमें क्रिया है और बाहर आपका यहाँ पे क्रिया विशेषण है। इसके बाद देखिए ये आपका हो गया पहला। अब इसमें दूसरा देखते हैं, दिए गए क्रिया विशेषण शब्द को चुनकर पूरा कीजिए। सवेरे सवेरे आपके दिए गए हैं सभी, तो पहले क्या लिखा है देखिए, सूर्य सवेरे सवेरे उदय होता है, ये वाला भरना है। कमला मेरे घर कभी कभी आती है, ये वाला आपको यहाँ यहाँ पे भर देना है। अब आप कब आएंगे, नदियाँ निरंतर बहती है, आपको यहाँ पे रिक्त स्थान भरने हैं। इसके बाद देखिए तीसरा, दिए गए वाक्यों में से क्रिया विशेषण शब्द को रेखांकित करना है। तो बंदर पेड़ पर क्या कर रहा है, उछल कूद करता है, वह नीचे खड़ा है। देखिए आपको क्रिया विशेषण वाली जगह पर आपको रेखांकित करना है, ठीक है। तो नीचे खड़ा के सामने कर देना है। क्या तुम कल आओगे, तो कल आओगे में आपको यहाँ पे यहाँ पे क्या करना है, रेखांकित करना है। भालू ने बहुत सारे फल खाए, तो बहुत सारे देखिए आपको यहाँ पे लिख देना है बहुत सारे फल। बादल जोर जोर से गरज रहा है, तो जोर जोर से गरज आपको यहाँ पे देखिए लिख देना है। इसके बाद देखिए चौथा क्या दिया है आप यहाँ पे, उचित क्रिया विशेषण का उपयोग चुनकर वाक्य को पूरा कीजिए। दो आपका दिया है जरूर या जरूरी, तो मैं जरूर यह काम करूंगा, तो जरूर आपका हो गया इसमें से। अब बहुत और कमी, देखिए बहुत और कमी लिखा है, तो वह लड़की बहुत हंसी, और इसमें देखिए इसमें से क्या भरना है आपको, यह पुस्तक धड़ाधड़ बिक रही है। इसमें से क्या भरना है, मीनल बहुत अच्छा गाती है, जोर या धीरे से, इसमें से क्या भरना है, काले बादल जोर से गड़गड़ा रहे हैं। इसमें से भरना है आपको, देखिए पेड़ से पका आम नीचे गिरा। इसके बाद देखिए आपका आता है कार्यपत्रक तैंतीस। इसमें क्या दिया है, समूह को आपको ठीक करके दोबारा लिखना है। जैसे पौधा क्या है, माली है लगा रहा, तो देखिए आपको इसमें लिखा है माली पौधा लगा रहा है। अब देखिए इसमें व्यवस्थित नहीं है, आगे पीछे दिया गया है, तो ठीक करना है। मुझे है खाना आम, तो देखिए आप इसे सही करके लिखेंगे यह आम मुझे खाना है। तीसरे में क्या लिखेंगे, तीसरे में आपको इसे सही करना है चिड़िया चहचहा रही है। चौथे में आपको इसे सही करना है कल विद्यालय की छुट्टी है। और पांचवा लिखना है इसको अंगे नंबर का असहाय की मदद करनी चाहिए। इसके बाद देखिए दूसरा दिया है, दिए गए वाक्यों को पढ़िए और बताइए कि वाक्य शुद्ध है या फिर अशुद्ध है। तो देखिए दही बहुत खट्टा है, तो आपको बताना है शुद्ध है कि या अशुद्ध, तो आपको इसमें शुद्ध करना है। सूरज गई सूख है रुमाल, तो देखिए देखिए ये आपका अटपटा दिख रहा है, तो आपका यहाँ पे अशुद्ध हो जाएगा। और हाथी आ रहा है झूमता हुआ, तो देखिए ये भी आपका शुद्ध है। हाथी झूमता हुआ आ रहा है तब आपका शुद्ध होता। यहाँ से अनेक गाड़ी गुजरती हैं, तो देखिए यहाँ, यहाँ से यहाँ से आपका जो लिखा है ना अनेक गाड़ी नहीं, आपके यहाँ पे अनेकों गाड़ी गुजरती हैं, तो आपको ये भी अशुद्ध है। क्या यह सारी पुस्तकें मुझे पढ़नी है, तो आपको देखिए इसमें आपको शुद्ध लिखना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है निम्न अशुद्ध वाक्यों को शुद्ध कीजिए। मुझे ग्रीष्म ऋतु अच्छा नहीं लगता, तो आपको शुद्ध करके लिखना है मुझे ग्रीष्म ऋतु अच्छी नहीं लगती। मैंने आपके लिए फल लाए हैं, आपको इसे शुद्ध करना है मैं आपके लिए फल लाया हूँ। आकाश पर बादल गरज रहे हैं, शुद्ध करना है आकाश में बादल गरज रहे हैं। फूलों पर तितली मंडरा रही है, तो फूलों पर तितली मंडरा रही है, आपको यहाँ पे इस प्रकार करना है। इसके बाद देखिए आपको देखिए यहाँ पे जो फूलों है ना इसमें आपको फूल करना है। इसके बाद देखिए चौथा आता है संवाद को अपने शब्दों में पूरा कीजिए।
माली, अरे बच्चों आप लोग क्या कर रहे हैं, तो आपको लिखना है यहाँ पे उत्तर में माली, लेकिन आपके पत्थर नहीं मारना चाहिए, किसी के भी आपका लग सकता है। तो आपको इस प्रकार से उसमें उत्तर देखिए आपको पूरा करना है। अब देखिए यहाँ पे जो है कार्यपत्रक कंप्लीट होता है। अब आते हैं कार्यपत्रक चौंतीस पर। इसमें देखिए यहाँ पे इनके उत्तर देना है। तो देखिए सबसे पहले आपको जो दिया गया है इसमें क्वेश्चन में, जैसे मीरा के जन्मदिन पर उसे कितने खिलौने मिले, तो आपको जैसे उत्तर है रोहन को छोड़कर सभी बच्चों ने प्रतियोगिता में भाग लिया। तो आपको देखिए यहाँ पे प्रश्न क्या बनाना है इससे, क्या सभी बच्चों ने प्रतियोगिता में भाग लिया, इसमें आपको उत्तर के आधार पर क्वेश्चन बनाने हैं। मेरे घर के बाहर एक खेल का मैदान है, तो आपको प्रश्न बनाना है आपके खेल का मैदान कहाँ है, ठीक है। इसके बाद देखिए ग नंबर पर यहाँ पे मैं इस कपड़े से पाँच सौ रुपये लूँगा, तो आपको प्रश्न बनाना है इस कपड़े के कितने रुपए लगेंगे। इसके बाद देखिए दूसरा आता है, दिए गए वाक्यों में शब्दों के क्रम को ठीक करते हुए लिखना है, कहाँ हो जा रहे हो। तो अब देखिए व्यवस्थित नहीं है, तो आपको देखिए कि तुम कहाँ जा रहे हो इस प्रकार से लिखा है। तो अगर आप इसे शुद्ध करेंगे तो लिखना है क्या तुम पियोगी चाय या कॉफ़ी, इसे आपको शुद्ध करके लिखना है क्या मुर्गा बाग दे रहा है। और इसके बाद देखिए ग नंबर पर इसको आपको शुद्ध करना है क्या आपने मुझे उसका साथ उसके साथ देखा है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो है ये आपका हो गया ना दूसरा। इसके बाद आपका है तीसरा, वाक्यों को उचित विकल्प आपको लिखना है। दो ऑप्शन दिए गए हैं, तो वह कहाँ जा रहा है लिखना है इसमें से, इसमें से भरना है आपको क्या तुम कल आगरा जा रहे हो, इसमें से क्या भरना है देखिए तुम यहाँ क्यों रुक रहे हो, इसमें से आपको भर देना है क्या आपका घर जयपुर में है। और इसके बाद घ नंबर पर देखिए तुम्हारा घर कहाँ है, तुम स्कूल कब जाओगे। तो इस प्रकार से देखिए आपका कार्यपत्रक कंप्लीट होता है। चलते हैं कार्यपत्रक पैंतीस पर। इसमें आपका दिया है एक कहानी। अब आपको देखिए यहाँ पे एक शरारती बच्चा था रमन नाम का, और बिना ही कारण जानवरों को मारता था। उसने जानवरों को मारने में बड़ा मजा आता था। एक दिन वह अपने दोस्त विमल के साथ बाजार जा रहा था। रास्ते में उसने एक कुत्ते को सोते हुए देखा। उसे शरारत सूझी, उसने एक पत्थर उठाया। विमल समझ गया कि रमन कुत्ते को मारना चाहता है। उसने रमन से कहा, तुम बेचारे जानवर को क्यों मारते हो, मत मारो। रमन ने दोस्त की बात नहीं सुनी। उसने जोर से कुत्ते पर फेंका जिससे वह उठ गया। कुत्ते रमन पर बहुत गुस्सा आया और वह गुर्राया। फिर तेजी से रमन की तरफ झपटा और उसने रमन के पैरों पर जोर से काट लिया। रमन कुछ नहीं कर सका और वह बैठकर रोने लगा। अब देखिए यहाँ पे जो है क्वेश्चन क्या दिया गया है कि यहाँ पे आपका देखिए अनुच्छेद से छांट कर लिखना है। जैसे बदमाश का आपका देखिए यहाँ पे अर्थ होता है शरारती, मित्र से आप क्या हो जाएगा इसमें आपका दोस्त होगा, और क्रोध का आपका अर्थ हो जाएगा गुस्सा, और हाट का हो जाएगा बाजार। अब इसके बाद देखिए दूसरा, नीचे दिए गए वाक्यों से वाक्य बनाना है। तो आपको वाक्य कैसे बनाना है, बेकार लिखा है, किसी को बेकार में परेशान नहीं करना चाहिए। जानवर से क्या बनाना है, किसी भी जानवर को मारना नहीं चाहिए। इसके बाद देखिए पत्थर लिखा है, पत्थर से क्या लिखना है आपको, रमेश ने कुत्ते पर पत्थर फेंका। घ नंबर क्या लिखा है, दोस्त, राम और श्याम अच्छे दोस्त हैं। गुर्राना से क्या शब्द बनाना आपको वाक्य बनाना है, मुझे देखकर कुत्ता गुर्राया।
गुस्सा से लिखना है राम को रमेश पर बहुत गुस्सा आया, और बाजार से लिखना है राधा बाजार जा रही है। इस प्रकार से आपको उत्तर करना है। इसके बाद आपका रिक्त स्थान आता है। देखिए रमन एक शरारती लड़का था, कुत्ते ने रमन के पैर पर जोर से काट लिया, रमन ने कुत्ते पर पत्थर फेंका। तो देखिए इस प्रकार से आपका यहाँ पे कार्यपत्रक कंप्लीट होता है। इसके बाद देखिए ओसीआर आधारित एक आपका आकलन दिया है, तो आपको इसमें देखिए ओसीआर पत्रक तो आपके पास आपको अभी आपने जो है प्रथम आकलन दिया है, तो उसी पर देखिए आपको ओसीआर पत्रक जिस प्रकार दिया गया था उसी में आंसर आपको करना है। जैसे आम शब्द का अर्थ क्या होता है, तो आपको देखिए समान व्यक्ति और एक फल का नाम दोनों होता है। कल हम बेंगलुरु जाएंगे, तो ये कैसा है, देखिए जाएंगे यानी आपका भविष्य की बात कर रहा है, तो भविष्य काल पर आपको इसमें राइट का निशान लगाना है। मेरा विद्यालय गाँव में है, तो देखिए आपको इसमें सही प्रश्न क्या होगा, तो तुम्हारा विद्यालय कहाँ पर है। चौथा क्वेश्चन, दुकानदार इस कपड़े के सात सौ रुपये लेगा, उत्तर का सही क्रम क्या है, तो दुकानदार इस कपड़े के कितने रुपए लेगा। यहाँ पे आपको राइट का निशान लगाना है। गांधी जयंती कब मनाई जाती है, तो आपका देखिए दो अक्टूबर को। नीचे लिखे गए शब्दों में से शुद्ध कौन सा है, तो देखिए आपको यहाँ पे आशीर्वाद, यहाँ पे ये वाला आपका यहाँ पे शुद्ध हो जाएगा। इसके बाद नीचे लिखे गए शब्दों में से शुद्ध कीजिए, तो आपको देखिए यहाँ पे चिन्ह आपका शुद्ध होगा। दवा का बहुवचन क्या है, आपका यहाँ पे दवाइयाँ होता है। इसके बाद आपका आठवां देखिए आपका हो गया ना, नौ नंबर लिखा है वे शब्द जो क्रिया की विशेषता बताए कहलाते हैं, तो आपको इसमें क्रिया विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, जो शब्द क्रिया की विशेषता बतलाता है उसको क्रिया विशेषण कहते हैं। और कल माँ ने खीर जलेबी बनाई, तो देखिए बनाई थी, तो ये आपका ये भूतकाल का हो जाएगा, पास्ट की बात कर रहा है। इस प्रकार से देखिए हमने यहाँ पे इसका भी कर लिया। अब चलते हैं कार्यपत्रक आपका यहाँ पर देखिए पैंतीस के बाद कार्यपत्रक छत्तीस पर। देखिए कार्यपत्रक आपका छत्तीस में क्या दिया है, इसको आपको चित्र को देखना है और बहुत सारे आपके अंतर है, आपको इसमें पता लगाना है। अब अगर देखा जाए तो देखिए पहला आपका चित्र आपका ये वाला है, ये चित्र आपको देखना है और इसके साथ आपको यहाँ पे ये चित्र देखना है। तो पहला अंतर देखिए आपको यहाँ पे ये आपका जो चित्र है इसमें आपको पहला अंतर आपको देखिए यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसमें देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका अलग आपका पेंटिंग बना हुआ है, इसमें आपका अलग बना है। अब और आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए जो आपका ये, ये बच्चा है ना, तो आप इसमें देखिए इसमें अंतर क्या है, इस बच्चे में आपको यहाँ पे अंतर आपको ढूंढना है। तो आप अंतर कैसे ढूंढेंगे, तो देखिए पहला अंतर तो आपको ये दिख गया। दूसरा अंतर आपका यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका जो पौधा है ना, एक आपका पीला है पेड़, एक आपका हरा है, और आप ये वाले अगले वाले में देखेंगे तो आपको इसमें अंतर मिलेगा। तो आपको इस प्रकार से अंतर ढूंढना है, ज़्यादा आपको कुछ लिखना है नहीं इसमें। चलते हैं कार्यपत्रक आपका यहाँ पे सैंतीस पर। इसमें देखिए क्या दिया है, यहाँ पे नीचे दिए गए विराम चिन्हों का प्रयोग करते हुए एक एक आपको वाक्य लिखना है। जैसे आपका देखिए ये आपका प्रश्नवाचक का चिन्ह है, तो लिखना है क्या तुम आज बाजार जाओगे, क्वेश्चन मार्क लगाना है। और यह देखिए आपका विस्मयादि बोधक का है, वाह कितना, देखिए वाह के बाद आपका विस्मयादि बोधक लगा देना, कितना सुंदर चित्र बनाया है। अब इसमें देखिए यहाँ पे पूर्ण विराम लिखा है, तो पवन एक शरारती लड़का है, आंसर करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको ये क्या है, देखिए आपका अल्प विराम है, तो राम श्याम और राधा मेले जा रहे हैं, देखिए यहाँ पे आपको अल्प विराम लगा दिए गए हैं। दूसरा देखिए दिए गए वाक्यों में आपका उचित विराम आपको करना था, तो देखिए तुम यहाँ कितने बजे आई, तो आपको इसमें क्वेश्चन मार्क लगा है। अरे आपको देखिए इसमें आपका विस्मयादि बोधक लग जाएगा, ठीक है। तुम बाजार जाकर आपको तेल के बाद अल्प विराम, चीनी के बाद अल्प विराम, चावल और घी लाना है, लास्ट में आपको देखिए पूर्ण विराम लगा है। मेरा नाम सिम्मी और मेरी बहन का नाम सोनू है, तो लास्ट में आपको यहाँ पे पूर्ण विराम लगाना है। तो आपको इस प्रकार से विराम चिन्हों का आपको उपयोग करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे दिया है दिए गए वाक्यों को पढ़िए, कोष्टक में पूरा पूछे गए विराम चिन्हों को आपको सही बताना है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, वाह कितना सुंदर साल है, तो विस्मयादि बोधक में आपको ये लगाना है। तुम कहाँ जा रहे हो, तो आपको इसमें प्रश्नवाचक में चिन्ह लगाना है, राइट का निशान। और इसके साथ देखिए पवन और अमल अच्छे मित्र हैं, तो देखिए क्या है आपका ये पूर्ण विराम लगा है इसमें। आज मैंने हलवा, देखिए इसे अल्प विराम बोलते हैं, तो आपको इसमें अल्प विराम में यहाँ पे लगा देना है। तो इस प्रकार आपका कार्यपत्रक कंप्लीट होता है। अगला कार्यपत्रक है अड़तीस नंबर का, तो देखिए अलग-अलग तरह के काम करने वाले कुछ नाम दिए गए हैं, इनके बारे में आपको लिखना है। जैसे सैनिक, तो सैनिक देखिए क्या है, सैनिक हमारे देश की सुरक्षा करते हैं, वे सर्दी गर्मी और वर्षा में भी अपने कर्तव्य पर डटे रहते हैं। तो आपको इनके बारे में, शब्दों के बारे में लिखना है। जैसे किसान क्या है, देखिए किसान खेतों में अनाज उत्पादन का कार्य करते हैं, किसान को अन्नदाता भी कहा जाता है। वैज्ञानिक देखिए यह देश की प्रगति के लिए नए आविष्कार करते हैं, जिससे नई तकनीक का लाभ मिलता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे दर्जी का दिया है, दर्जी यह सिलाई का कार्य करते हैं और सिलाई मशीन व हाथ से कपड़े की सिलाई करते हैं। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे आपके आसपास काम करने वाले लोगों के बारे में चर्चा करना है, उसके व्यवसाय के बारे में लिखना है। जैसे सुना-, सुनार क्या करता है, यह सोने चांदी और आभूषण बनाने का कार्य करते हैं। इसके अलावा देखिए सुधार, देखिए क्या लिखा है आपका सुधार, ये लकड़ी के देखिए फर्नीचर बनाने का कार्य करते हैं। लुहार क्या करते हैं, यह लोहे से बने औजार व अन्य सामग्री का कार्य करते हैं। इसके बाद देखिए कुम्हार की बात कर रहा है, तो यह मिट्टी से बने बर्तन, खिलौने और मटके बनाने का काम करते हैं। इस प्रकार से आंसर करना है। इसके बाद देखिए कार्यपत्रक आपका आता है यहाँ पे उनतालीस, इसमें दिया है जिन शब्दों से एक से अधिक अर्थ होते हों उन्हें अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे हार के दो अर्थ होते हैं, एक आपका होता है पराजय और दूसरा आपका हार मतलब माला भी होता है। अब देखिए इसके दो दो अर्थ आपको लिखने हैं और इनका अर्थ के साथ वाक्य का प्रयोग भी करना है। जैसे आपका लिखा है, इसमें क्या लिखा है, उत्तर लिखा है, ठीक है।
तो उत्तर को देखिए, इससे एक अर्थ आपका जवाब होता है और एक उत्तर यानी आपका एक दिशा होता है। अब इसे एक वाक्य बनाना है। अध्यापक के प्रश्न पूछने पर राम ने उत्तर दिया। इससे बनाना है वाक्य, ध्रुव तारा उत्तर दिशा में दिखाई देता है। इसके बाद देखिए आपको दूसरा दिखाते हैं। दूसरा आपका दिया है लाल। अब देखिए लाल से आपको देखिए दो अर्थ क्या होता है, एक पुत्र होता है और एक आपका रंग होता है। अब इनको जो है आपको हम चलिए आंसर दिखाते हैं। तो देखिए इससे आपको वाक्य बनाना है पुत्र से, यशोदा अपने लाल से बहुत प्यार करती थी। रंग से बनाना है, देखिए यह मिर्च लाल रंग की है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आम का दिया है, तो आम का देखिए दो अर्थ होता है, समान व्यक्ति और फल का नाम। अब इसमें से आपको वाक्य कैसे बनाना है, महँगाई का असर आम लोगों पर पड़ता है, मुझे आम खाना पसंद है। ठीक है, तो आपको इस प्रकार कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दिया है अर्थ दिया है, तो अर्थ से देखिए आपका इसके दो अर्थ क्या होते हैं, मतलब और एक आपका धन होता है। हाट का अर्थ बाजार होता है और रमेश को अर्थ की आवश्यकता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे भाव का दिया है, तो भाव के आपके दो अर्थ क्या होते हैं, मूल और संवेदना। व्यंजन का आपको आगे बताएँगे। तो देखिए आपको इसमें लिखना है आलू का भाव बीस रुपये किलोग्राम है। संवेदना से आपको लिखना है आपके कहने का भाव क्या है। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको लिखा है सातवां आपका व्यंजन का आपका यहाँ पे ये मिल जाएगा। तो व्यंजन के देखिए दो अर्थ क्या होते हैं, पकवान और आपका एक आपका व्यंजन वर्ण होता है, है ना। और इसी प्रकार देखिए यहाँ पे आपका हल का अर्थ क्या होता है, एक आपका होता है समाधान, दूसरा हल यानी आपका देखिए जुताई करने के लिए एक आपका औजार कहलाता है। अब इनमें आपको वाक्य क्या लिखना है, देखिए पकवान के सामने लिखना है कल घर पर अच्छे व्यंजन बनाए थे। वर्ण से क्या लिखना है, व्यंजन की संख्या तैंतीस होती है। समाधान से देखिए क्या लिखना है, यह प्रश्न का हल है। और औजार से लिखना है किसान हल लेकर जा रहे हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको बताना है बार, तो बार के देखिए आपका एक होता है जैसे आपका रविवार, शनिवार, सोमवार, तो एक आपका दिवस होता है और एक बार यानी हमला करना होता है। इनसे आपको वाक्य कैसे बनाने हैं, आम देखिए दिवस से लिखना है आम, आज आपका रविवार है, ठीक है, और आम नहीं करना है आपको आज लिखना है। और हमला से लिखना है भारत ने चीन पर वार किया। तो आपको इस प्रकार से उत्तर लिख देना है। चलते हैं कार्यपत्रक आपका देखिए यहाँ पे चालीस पर। तो कार्यपत्रक चालीस में देखिए यहाँ पे एक आपको गद्यांश को पढ़कर उत्तर देना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे आपका गद्यांश क्या लिखा है। तो गद्यांश देखिए, मेरा जन्म हुआ तब कितना अलग था, यहाँ से ऊंचे ऊंचे आपके घर नहीं थे और यह सड़क भी नहीं थी। वह सिनेमा का बड़ा सा पोस्टर, उसमें नाचने वाली औरत भी नहीं है। सामने का यह समुद्र है, बहुत अकेलापन महसूस होता है। तुम्हें यहाँ लाकर खड़ा किया गया, सोचा चलो कोई तो होगा जो आपका साथी, यही सही, लेकिन वो भी कहाँ, तुम तो मुझसे अपनी अकड़ के मारे बोलने को तैयार नहीं थे। अब इनमें देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर क्या कैसे देना है, तो चलिए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले आपका दिया गया है देखिए गद्यांश में पेड़ अपने मित्र बिजली के खंभे का दिया है, ये क्वेश्चन पढ़ लीजिए। इसमें आपको देखिए यहाँ पे आपको बदलाव लिखना है स्कूल में, तो बड़े बड़े कक्ष बैठने के लिए टेबल कुर्सी, प्रयोगशाला, नए यंत्र, कंप्यूटर लैब आदि बन गए हैं। कंप्यूटर और प्रोजेक्टर से नई नई तकनीक और शिक्षण होना। यहाँ पे आपको उत्तर लिखना है। गांव शहर के देखिए आपको गांव और शहर में क्या लिखना है इसमें, इसमें आपको यहाँ पे लिखना है हर गांव में सीनियर स्कूल, चौड़ी चौड़ी सड़कें, साधनों की अधिकता, पानी की बड़ी टंकियों के निर्माण और इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपका ये आपको लिख देना है बदलाव हुए, नलों की व्यवस्था, यह सभी बदलाव हुए। घर में देखिए पक्का मकान, आधुनिक सामान यथा fridge, cooler, TV, mixer, washing machine आदि जो पहले नहीं थे। इसके बाद देखिए आपका अगला आता है यहाँ पर, क्या तुम्हारा भी कोई दोस्त है जो अकड़ के मारे कभी बात नहीं करता, तब आप उससे बात करने के लिए क्या करते हैं? तो हाँ, अब हमारा दोस्त बात नहीं करता है तब वह अपने आप को हर गतिविधि में आगे ले जाने हेतु प्रयास करते हैं जिससे वह बात करे। अब इसके बाद देखिए आपका आकलन आता है, आकलन छः। तो आपको यहाँ पे एक गद्यांश दिया है, इसमें आपको उत्तर बताना है कि हमारा ऐतिहासिक गौरव क्या है। तो देखिए आपको इसमें सांस्कृतिक धरोहर और पेड़ पौधे, तो आपको इसमें दिए, आपको इसमें दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो आपको दिया गया है सांस्कृतिक धरोहर, आपको ये करना है। इसके बाद हमारी सांस्कृतिक विरासत है तो विश्व की सबसे समृद्ध विरासत। तीसरा देखिए सांस्कृतिक विरासत हमें जोड़े रखता है अपने पूर्वजों से। और चौथे नंबर पर देखिए क्या लिखा है, सांस्कृतिक शब्द बना है, किससे बना है? तो सांस्कृतिक धन आपका संस्कृति धन आपका एक से बना है। इसके बाद देखिए अब इसके बाद जो आपका लिखा है हमारी संस्कृति विरासत में कौन-कौन सी चीज़ें समाहित हैं, तो स्मारक, महल, बावड़ियाँ, मकबरे, मंदिरें, त्यौहार, लोक नृत्य, संगीत और कलाएं। अब देखिए इसका अगर उत्तर की बात करें तो ये देखिए आपका सभी लिखा है कि ये विश्व विरासत खजाने में शामिल है, स्मारक, बावड़ियाँ आपके ये इन्हीं को आपको आंसर बताया गया है। इसके बाद देखिए लिखा है इसमें सांस्कृतिक विरासत हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण कैसे है, तो सांस्कृतिक विरासत हमें अपने पूर्वजों से जोड़े रखती है और यह हमारे क्रमिक विकास की कहानी कहती है। इसके बाद देखिए सातवां दिया है हमारे क्रमिक विकास का बयां करता है, तो सांस्कृतिक धरोहर जो है हमारे क्रमिक विकास को बयां करता है। नीचे दिए गए विराम चिन्ह को नाम लिखकर वाक्यों को प्रयोग कीजिए। ये देखिए आपका प्रश्नवाचक है, ये आपका देखिए अल्पविराम है और आपका लास्ट वाला आपका विस्मयादि बोधक है। तो रमेश कहाँ जा रहा है और अल्पविराम से लिखना है राधा, मोहन और श्याम खेल रहे हैं। विस्मयादि बोधक से लिखना है अरे मैं कक्षा में प्रथम आ गया। और इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको इनके बारे में आपको लिखना है। अध्यापक देखिए ये बच्चों को पढ़ाने का कार्य करते हैं। कुम्हार क्या करता है, मिट्टी से बने बर्तन का निर्माण करते हैं। दसवां देखिए यहाँ पे दो दो अर्थ और वाक्य में प्रयोग करना है। आम का देखिए दो अर्थ होता है, एक साधारण व्यक्ति और एक फल। हल का मतलब होता है समाधान और आपका यहाँ पे औजार। और इस प्रकार देखिए आपको उत्तर लिख देना है, ठीक है। तो कर लीजिएगा पूरे उत्तर यहाँ पर बता दिए गए हैं। मिलते हैं अगले कार्यपत्रक पर, इकतालीस से पचास तक का आंसर देंगे। जय हिंद, जय भारत।
तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।